तो दोस्तों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की शुभकामनाएँ। भारतीय भाषा कार्य csds के भारतीय भाषा कार्यक्रम की ओर से मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। प्रतिमान व्याख्यान माला का ये विशेष अंक आपके सामने प्रस्तुत करते में मैं बहुत खुशी महसूस इसलिए भी कर रहा हूँ कि जो आज के हमारे वक्ता हैं वो भारतीय भाषा कार्यक्रम के संस्थापक सदस्यों में से एक हैं। और अगर ये कहा जाए औपचारिकताओं की सारी सीमाएँ तोड़ते हुए कि उनको प्रस्तुत करना, उनको पेश करना बहुत ही मुश्किल काम है, कम से कम मेरे लिए तो। आ, लेकिन तब भी मैं कुछ चीज़ें कहना चाहता हूँ कमल नयन चौबे के बारे में, जो आज का ये व्याख्यान हमारे सामने रखेंगे। कमल दिल्ली विश्वविद्यालय के दयाल सिंह कॉलेज में एसोसिएट प्रोफेसर हैं, शिक्षक हैं, लेखक हैं, प्रेजेंटर हैं, अनुवादक हैं, हिंदी अंग्रेज़ी दोनों में लिखते हैं, अनेक किताबों का अनुवाद कर चुके हैं, संपादन कर चुके हैं और इनकी इनकी विद्वता का जो क्षेत्र है वो जॉन रॉल से लेकर अभय कुमार दुबे तक जाता है। तो इसलिए हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा व्यापक क्षेत्र है जिसमें कमल का हस्तक्षेप है। और ये हस्तक्षेप एक तरफा नहीं है, क्योंकि एक कार्यक्रम ये चलाते हैं यूट्यूब पर जिसका नाम है परख, और जिसमें मुझे कई बार मौका इन्होंने दिया है, जिसके लिए मैं बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। जिसमें कि सबसे दिलचस्प बात यह है कि परख केवल किताबों की चर्चा नहीं हो, नहीं करता, बल्कि समसामयिक समसामयिक विषयों के ऊपर अलग तरीके से सोचने के लिए हमें मजबूर करता है। फेसबुक पर काफ़ी सक्रिय हैं और आज इस ख़ास अवसर पर जयपाल सिंह मुंडा और आदिवासी राजनीति पर हमारे सामने अपने विचार रखेंगे। तो कमल, स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद हिलाल भाई। और मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि मैं एक विशेष मुद्दे पर प्रतिमान व्याख्यान माला में अपने विचारों को रख रहा हूँ। और आज जनजातीय गौरव दिवस है, बिरसा मुंडा की जयंती है आज। और बिरसा मुंडा एक ऐसे स्वतंत्रता सेनानी थे, एक ऐसे वीर योद्धा थे जिन्होंने उन्नीसवीं सदी के आखिरी दशक में और आखिरी दशक के कुछ पहले से ही अंग्रेजों के खिलाफ एक लंबा संघर्ष किया था और उनकी उनका जो दमन था या आदिवासियों के जीवन को जो नियंत्रित करने की अंग्रेजों की कोशिश थी, उसका मुंहतोड़ जवाब देने की, की का बहुत ही सशक्त प्रयास बिरसा मुंडा ने किया था। और उसके परिणाम स्वरूप ही अंग्रेजों को या अंग्रेजी शासन को, औपनिवेशिक शासन को कई तरह से यह कोशिश करनी पड़ी थी कि वो छोटा नागपुर टेनेंसी जैसे एक्ट जैसे कानून लेकर आएँ और ये विश्वास दिलाने की कोशिश करें आदिवासियों की कि उनकी जो परंपरागत जो उनके अधिकार हैं उन पे वो सीधा दखल नहीं दे रहे हैं। आज मैं जिस विषय पर बोलने वाला हूँ वह बिरसा मुंडा से संबंधित सीधे तौर पर नहीं है, वो जयपाल सिंह मुंडा से संबंधित है। आज ही के दिन झारखंड राज्य की स्थापना भी हुई थी और जयपाल सिंह मुंडा को मैं अक्सर ये सोचता हूँ कि वो बिरसा मुंडा के बाद का के एक अगले चरण का प्रतिनिधित्व करते हैं और इस एक प्रतिनिधि के रूप में उन्होंने जो झारखंड राज्य की मांग थी, और झारखंड राज्य के मांग का मतलब भारत के भीतर सिर्फ एक राज्य के लिए संघर्ष नहीं, बल्कि एक ऐसे भौगोलिक क्षेत्र के लिए संघर्ष जहां पर आदिवासी रहें, आदिवासियों के अधिकारों की सुरक्षा रहे, वो अपने परंपराओं और अपनी मान्यताओं के साथ अपने संसाधनों पर हक को कायम रखते हुए अपना जीवन संचालित करें। इस सोच के साथ जो एक झारखंड की परिकल्पना थी उसको एक सशक्त रूप देने में जयपाल सिंह मुंडा ने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। तो आ, मेरी कोशिश आज की पूरी प्रस्तुति में ये है, आने वाले 40 से 45 मिनट में, कि मैं जयपाल सिंह मुंडा के जीवन के बारे में बहुत ही संक्षेप में आपको एक परिचय दूं। बहुत सारे लोग उनके बारे में जानते होंगे, पर मेरी कोशिश होगी कि थोड़ी व्यवस्थित रूप में मैं उनके जीवन के बारे में बताऊं। और विशेष रूप से तीन पहलुओं पर मैं ध्यान देना चाह दिलाना चाहूँगा आपका, जो जयपाल सिंह मुंडा के काम से और जिस तरीके से उन्होंने अपना लेखन किया उसमें सामने आता है। पहला ये कि आ, कैसे जयपाल सिंह मुंडा ने जब वो राजनीति में आए आ, उसके बाद जो एक राष्ट्रवाद की जो एक पूरी परिकल्पना थी, एक ऐसा राष्ट्रवादी संघर्ष जिसका जिसकी मुख्य धारा में कांग्रेस पार्टी थी और कांग्रेस पार्टी एक खास तरीके से देश को या देश के भविष्य को देख रही थी, उसमें गांधीवादी दर्शन का वर्चस्व था। तो उस सब में जयपाल सिंह मुंडा ने कैसे आदिवासी प्रश्न को सामने रखा और कैसे वो लगातार इस बात के लिए संघर्ष करते रहे कि आदिवासियों की मान्यताओं, आदिवासियों की परंपराओं और उनके संसाधनों पर उनके हक को सुनिश्चित करने वाली एक व्यवस्था बने। तो वो जो एक प्रभुत्वशाली राष्ट्रवादी व्यवस्था जिसे हम कह सकते हैं या राष्ट्रवादी सोच जिसे हम कह सकते हैं, उसमें जयपाल सिंह मुंडा ने कैसे उसे चुनौती दी, मैं उस पहलू को सामने रखने की कोशिश करूंगा। और दूसरे स्तर पर मैं इस बात पर आपका ध्यान दिलाना चाहूंगा कि ये जो एक सवाल जो आज के दौर में भी आदिवासी राजनीति में काफ़ी प्रमुखता के साथ सामने आती है कि जो आधुनिकता है या आधुनिक संसाधन, आधुनिक जीवन से जुड़े जो तमाम पहलू हैं उनका या फिर परंपराओं का आदिवासी जीवन में किस तरीके से संतुलन स्थापित हो। तो कई बार हम ये देखते हैं कि बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है कि आदिवासियों को, को एक स्वायत्त जीवन दिया जाए, एक ऑटोनॉमस लाइफ दिया जाए और उनमें जो अलग अलग तरीके से आधुनिकता के द्वारा एक दबाव डाला जा रहा है वो ना हो। तो ये जो पूरा एक अंतर्द्वंद है वो देखना बहुत ही रो, रोचक होगा कि जयपाल सिंह मुंडा ने उस पूरे सवाल को कैसे देखा। और आ, मुझे लगता है कि अगर हम उनके इस विचार को देखेंगे तो हमें एक समझ भी मिलेगी कि आखिर हमें वर्तमान समय में आदिवासी मुद्दों को कैसे देखना चाहिए और हमें ये समझने का भी एक मौका मिल सकता है कि अगर हम किसी एक पहलू पर जोर देते हैं तो उसकी सीमाएं क्या होंगी। तीसरे स्तर पर मैं बहुत ही संक्षेप में इस बात की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहूँगा कि जो वर्तमान समय में एक पूरा विमर्श है, राजनीति सिद्धांत में भी इंडिजिनस पीपल के के अवधारणा की बात की जाती है, तो उसके बरक्स अगर हम जयपाल सिंह मुंडा के विचारों को रखें तो क्या आ, हम उसमें कोई आ, एक साम्यता देख सकते हैं आ, और कम क्या हम यह कह सकते हैं कि जयपाल सिंह मुंडा उन प्रश्नों पर ज़्यादा गहराई से विचार कर रहे थे जो बाद के समय में पचास के दशक में या फिर उसके बाद सेवेंटीज एटीज़ में और अभी भी बहुत ही प्रमुखता हासिल करते जा रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो इंडिजिनस पीपल का जो पूरा एक वाद विवाद है उसमें। और आखिर में मैं जब मैं अपनी बातचीत को ख़त्म करूंगा तो मैं इस बात की ओर आपका ध्यान दिलाना चाहूँगा कि आदिवासी आदिवासियों का के क्षेत्र में, हिंदुस्तान में जितने आदिवासियों के इलाके हैं उसमें जो एक विज़न है जो कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हम कह सकते हैं या आदिवासी वनवासी कल्याण आश्रम जो उनके आदिवासियों के मामलों को देखने वाली संस्था है और जिन्हें वो वनवासी कहते हैं, उसमें और एक जो जयपाल सिंह मुंडा के विचार हैं वो कैसे दो अलग अलग विजन को प्रस्तुत करते हैं। तो ये मेरे कुछ लक्ष्य हैं और मैं कुछ प्रमुख पहलुओं को पढ़ूंगा और जहां जरूरत होगी वहां मैं चीज़ों को थोड़ा संक्षेप में करने के लिए पढ़ने की बजाय उन बातों को बोलकर आपके सामने रखूंगा। और ये एक पूरा फ्रेमवर्क है जिसमें अपनी बातों को मैं कहूँगा। तो जयपाल सिंह का जन्म तत्कालीन रांची जिले के खूंटी थाना अंतर्गत टकरा पाहन टोली नामक गांव में हुआ था। वर्तमान समय में खूंटी खुद एक अलग जिला है। इनकी वास्तविक जन्म तिथि ज्ञात नहीं है, किंतु बाद में 3 जनवरी 1903 को इनका जन्मदिन मान लिया गया। इनके पिता अमरू पाहन आदिवासी पुरोहित थे और कई बार ये अपने नाम के साथ मुंडा भी लगाते थे।
जयपाल का आरंभिक नाम प्रमोद पाहन था, लेकिन बाद में यह बदलकर जयपाल सिंह कर दिया गया। इनकी पांच बहनें और इनके अलावा दो भाई थे। जो महत्वपूर्ण बात है वह यह कि इनकी आरंभिक शिक्षा टकरा में ही हुई थी, इनके गांव में। फिर 1910 में इनके पिता ने इनका दाखिला रांची के संतपाल स्कूल में करवा दिया। 1910 से 1919 तक उन्होंने इस स्कूल में शिक्षा प्राप्त की। संतपाल स्कूल में जयपाल सिंह की पहचान एक मेहनती और होनहार छात्र की थी और इस स्कूल के प्रिंसिपल फादर कैनन कॉसग्रेव उन्हें काफ़ी पसंद करते थे। 1919 में स्कूल के प्रिंसिपल के पद से अवकाश लेकर वापस अपने देश इंग्लैंड जब कॉसग्रेव जाने लगे तो उन्होंने जयपाल सिंह को भी अपने साथ ले जाने का फैसला किया और उसके पहले उन्होंने जयपाल सिंह को ईसाई धर्म में दीक्षित किया। चूंकि कैनन कॉसग्रेव उन्हें पादरी बनाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इस संदर्भ में उन्हें प्रशिक्षण दिलाने की भी कोशिश की, लेकिन जयपाल सिंह की रुचि इसमें नहीं थी और उन्होंने फिर एक ऑक्सफोर्ड में अपना उनका दाखिला दिलाया गया उन्हें और उन्हें वहाँ स्कॉलरशिप भी मिली और वहाँ उन्होंने बीए की डिग्री हासिल की। लेकिन जो जयपाल सिंह की एक प्रमुख पहचान हम सब लोगों को, मुझे उम्मीद है पता होगी या हमें पता होनी चाहिए, वह यह थी कि आ, हमारे देश ने जो हॉकी में पहला स्वर्ण पदक हासिल किया था ओलंपिक में, वह था 1928 का एम्स्टर्डम ओलंपिक। और ओलंपिक को आ, में सबसे पहली बार भारतीय टीम उसी समय गई थी। जयपाल सिंह मुंडा उसके कप्तान थे और उसमें भारत ने एक, अपना एक गोल्ड मेडल जीता था। तो एक बहुत ही प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी के रूप में भी जयपाल सिंह की पहचान थी। आ, यह आ, उन्हें उनकी उनको उनका चयन आईसीएस में भी हुआ था, जो कि एक प्रशिक्षित उस समय का प्रशासनिक सेवा थी, पर आ, कुछ विवादों के कारण उन्होंने उसे छोड़ दिया और एक एक दशक तक उसके बाद वो कुछ बहुत प्रसिद्ध जगहों पर काम करते रहे। मिसाल के तौर पर 1928 के अंत में उन्हें रॉयल डच सेल ग्रुप नामक एक विदेश व्यापारिक कंपनी में मर्केंटाइल असिस्टेंट के पद पर नियुक्त किया गया, जो काफ़ी प्रतिष्ठा का पद था। 1934 से 1937 तक इन्होंने पश्चिमी अफ्रीकी देश गोल्ड कोस्ट के अचिमोटा कॉलेज में कॉमर्स शिक्षक का काम किया। 1937 में ये हिंदुस्तान वापस आए और उन्हें रायपुर, जो कि वर्तमान छत्तीसगढ़ की राजधानी है, वहाँ के राजकुमार कॉलेज में ये वरिष्ठ सहायक पद पर उन्हें नियुक्त किया गया। फिर बीकानेर रियासत में भी ये कुछ समय तक राजस्व आयुक्त रहे। जो महत्वपूर्ण बात है वो ये कि उन्नीस सौ अड़तीस में जयपाल सिंह से बहुत सारे एक आदिवासी महासभा करके संगठन उस इलाकों में पहले से काम कर रहा था और ज़्यादातर उसमें जो कन्वर्टेड ईसाई थे, या कन्वर्टेड का मतलब है जिन्होंने ईसाई धर्म को ग्रहण कर लिया था, ऐसे आदिवासी जो थे उसमें सक्रिय थे। और उन्होंने जयपाल सिंह से, ज़्यादातर थे, सब नहीं थे, कुछ ऐसे भी थे जो कि ईसाई नहीं थे, उन्होंने जयपाल सिंह से संपर्क किया और उनसे यह कहा कि वो आदिवासी महासभा में शामिल हों। जयपाल सिंह के सामने उस समय एक और विकल्प था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और दूसरे लोग चाहते थे कि वो कांग्रेस में शामिल हों, लेकिन जयपाल सिंह ने यह फैसला किया कि वो आदिवासी महासभा में जुड़ेंगे। आदिवासी महासभा के नेताओं को लगता था कि जयपाल सिंह पहले से ही एक प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, अंग्रेजी में अपनी बातें रख पाते हैं, तो उनकी आवाज़ को वो अंग्रेजों तक पहुंचाने में बहुत मददगार होंगे और आदिवासियों के जो मुद्दे हैं उन्हें वो आगे बढ़ाएंगे। तो उन्नीस सौ उनतालीस में, 1939 में वो आदिवासी महासभा में शामिल हुए और उन्होंने फिर एक आदिवासी सकम करके पत्रिका भी निकाली। मोटे तौर पर इस पूरे दौर में उन्होंने आदिवासी प्रश्न को मजबूती से सामने लाने की कोशिश की और कुछ पहलू हैं जिस पे मैं आगे और विस्तार से बात करूंगा। वो मुस्लिम लीग के नज़दीक भी गए और फिर इतने नज़दीक नहीं गए कि वो मुस्लिम लीग के अलग पाकिस्तान के मांग का समर्थन करते, पर उन्हें ऐसा लगा कि कांग्रेस की राजनीति का विरोध करने का एक तरीका यह हो सकता है कि जो दूसरी तरह की आवाज़ें हैं उनके नज़दीक जाया जाए। उन्नीस सौ छियालीस में वे प्रांतीय असेंबली के चुनाव में तो हार गए, लेकिन संविधान सभा के सदस्य चुने गए। संविधान सभा में उनके बहुत सारे संबोधनों को हम कई जगहों पर उद्धृत देख सकते हैं, लेकिन जो एक महत्वपूर्ण बात हमें याद रखनी चाहिए और वो मैं रामचंद्र गुहा के हवाले से कहना चाहूँगा, वे यह कहते हैं कि संविधान में आदिवासियों यानी कि अनुसूचित जनजातियों को दलितों यानी कि अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जातियों की तरह आरक्षण का अधिकार दिलाने में जयपाल सिंह ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। संविधान सभा में अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में अल्पसंख्यक अधिकारों से संबंधित पहली रिपोर्ट को सार्वजनिक कर दिया गया था। इसमें सिर्फ दलितों के लिए यानी कि अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान किया गया था। जयपाल सिंह ने संविधान सभा में इस बात पर गहरा अफसोस जताया कि सबसे ज्यादा जरूरतमंद समूह आदिवासी को तस्वीर से पूरी तरह बाहर रखा गया है। संविधान सभा ने में प्रसिद्ध समाज सुधारक ए वी ठक्कर के नेतृत्व में जनजातीय अधिकारों के लिए एक उपसमिति का गठन किया गया था। इस उपसमिति की रपट और इसके सदस्य के रूप में जयपाल के शब्दों ने संविधान सभा को आदिवासियों की स्थिति के बारे में ज्यादा संवेदनशील बनाया। इसने विधायिका और सरकारी नौकरियों में अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों को आरक्षित करने का प्रावधान करवाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इसके अलावा जयपाल सिंह ने उन आदिवासी भाषाओं का संरक्षण करने और उनका संवर्धन करने पर बल दिया जिनके पास अपनी लिपि नहीं थी। संविधान सभा में 8 दिसंबर 1948 को मूल अधिकारों के अंतर्गत भाषा, लिपि और संस्कृति के संरक्षण पर बहस के समय उन्होंने मुंडारी जैसी आदिवासी भाषाओं के संरक्षण पर भी जोर दिया। तो और संविधान सभा में उन्होंने कई अन्य मसलों पर आदिवासियों के हितों को बहुत मजबूती से आगे बढ़ाने की कोशिश की। उनकी राजनीति का एक दूसरा रूप आता है जब 1 जनवरी 1950 को उन्होंने झारखंड पार्टी का गठन किया। झारखंड पार्टी के गठन से पहले जयपाल सिंह की राजनीति आदिवासियों के पक्ष में और ज्यादा उग्र थी, क्योंकि वो ये मानते थे कि झारखंड का जो इलाका है उसमें जो बाहरी लोग आए हैं, जिनको कि उन्होंने दिकू की संज्ञा दी, उन्हें यहाँ से जाना चाहिए, या वो बार बार आरोप लगाते थे कि वो लोग इनका शोषण कर रहे हैं। लेकिन जब उन्होंने झारखंड पार्टी का गठन किया तो उन्होंने कहा कि अब झारखंड के क्षेत्र में जितने भी लोग रह रहे हैं वो झारखंड पार्टी के सदस्य बन सकते हैं और वो सब लोग मिलकर झारखंड राज्य का निर्माण करेंगे और इसके माध्यम से इस क्षेत्र को बेहतर बनाएंगे। तो वो एक जो पूरा विरोध था उसको उन्होंने काफी कम किया। उसके बाद एक रोच, रोचक बात यह है कि जयप्रकाश नारायण ने उनसे यह आह्वान किया था उन्नीस सौ इक्यावन में पहले आम चुनावों से पहले कि जो उनकी पार्टी है सोशलिस्ट पार्टी, उनके साथ झारखंड पार्टी का गठबंधन हो और वो लोग कांग्रेस को चुनौती दे सकते हैं। लेकिन उस समय जयपाल सिंह मुंडा ने यह बात नहीं मानी। उसके बाद जब तीन चुनाव होते हैं बिहार विधानसभा के, तो तकरीबन बत्तीस से तैंतीस सीटें दो विधानसभाओं में उनको मिलते हैं और आखिरी विधानसभा चुनाव यानी कि उन्नीस सौ तिरसठ में जो होता है तो उसकी सीटें, उनकी पार्टी की सीटें घटकर बाईस हो जाती हैं। और इस समय जयपाल सिंह को ऐसा लगता है कि शायद वो झारखंड अलग झारखंड की जो मांग है उसको वो कांग्रेस से बाहर रहकर नहीं मनवा सकते हैं, तो वो कांग्रेस में शामिल हो जाते हैं। तकरीबन एक महीने के लिए वो बिहार के उप मुख्यमंत्री भी बनते हैं। उसी समय कामराज प्लान आता है, फिर नए मुख्यमंत्री बिहार के बन जाते हैं और जो दलगत राजनीति में होता है कि उन्हीं की पार्टी के किसी और को एक नेता को कांग्रेस ने मुख्यमंत्री बना दिया और जयपाल सिंह को किनारे कर दिया। जयपाल सिंह एक लंबे समय तक इंतजार करते रहे कि अलग झारखंड राज्य की जो उनकी मांग है उसको पूरा किया जाएगा कांग्रेस के भीतर, लेकिन ऐसा नहीं किया गया और मार्च 1970 आते आते तक इनका धैर्य जवाब देने लगा और इन्होंने इस बात की घोषणा की कि अब वो कांग्रेस से अलग फिर से झारखंड पार्टी का गठन करेंगे और झारखंड पार्टी के माध्यम से वो अलग झारखंड राज्य के लिए संघर्ष करेंगे। लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। बारह मार्च को उन्होंने एक सभा को संबोधित किया था अपने राज्य यानी कि झारखंड जिसको बनाना चाहते थे वहां पर, लेकिन 20 मार्च 1970 को ही उनकी मृत्यु हो गई। ये माना जाता है कि सेरेब्रल हेमरेज से उनकी मृत्यु हुई। बाद में उनका वहीं पर दाह संस्कार कर दिया गया उनके गांव के पास ही। उन्होंने दो विवाह किया था। ये तथ्य मैं इसलिए बोलना चाह रहा हूँ कि उनकी जो पहली पत्नी थी वो कांग्रेस के अध्यक्ष विमोश चंद्र बनर्जी की नातिन थी, तारा मजुमदार उनका नाम था, और इनकी जो दूसरी पत्नी थी वो जहां आरा उनका नाम था। और उन इनकी जो दूसरी पत्नी थी उनका जो।
उनकी जो पत्नी जहां आरा थी उनका उल्लेख इसलिए जरूरी है कि जब पहला पहली बार जब झारखंड राज्य बना तो एक प्रस्ताव ये आया था, उस समय वो जीवित थी, कि उनको झारखंड का पहला मुख्यमंत्री बनाया जाए। कुछ समय तक अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार ने इस प्रस्ताव पर विचार किया, हालांकि उन्होंने इसको फिर अलग अलग कारणों से स्वीकार नहीं किया और वो मुख्यमंत्री नहीं बन पाए। लेकिन एक छाप जो झारखंड आंदोलन पर है वो इनकी रही। और बाद में हम सब जानते हैं, अगर हम झारखंड के इतिहास पर नज़र डालें तो कि 1970 के दशक के बाद के वर्षों में शिबू सोरेन और झारखंड मुक्ति मोर्चा का उदय होता है, कई अन्य संगठन उभर कर सामने आते हैं। और हम यह भी कह सकते हैं कि एक राज्य के, एक अलग राज्य के रूप में जो झारखंड का के लिए संघर्ष था वो बहुत ही पुराना, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भी हम कह सकते हैं। और पुराना का मतलब यहाँ पर है कि तकरीबन सौ साल या नब्बे साल तक उसके लिए संघर्ष वहाँ के लोगों ने किया, तब यह राज्य बना था। और उसमें जो जयपाल सिंह मुंडा थे उनकी महत्वपूर्ण भूमिका थी। अब मैं कुछ पहलुओं पर आपका ध्यान दिलाना चाहूँगा। एक तो यह है कि जो एक जयपाल सिंह मुंडा की जब राजनीति शुरू होती है तो उस समय कांग्रेस का वर्चस्व था और बिहार में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सबसे बड़े नेता थे और उन्होंने इनको ऑफर भी किया कि आप आएँ, कांग्रेस में शामिल हों। और उस समय कांग्रेस में ये था कि जो बहुत पढ़े लिखे लोग अपना समय देते थे उनको कुछ वेतन के रूप में भी दिया जाता था। लेकिन जयपाल सिंह मुंडा ने अलग अलग कारणों से, जिसमें कि उन्हें यह लगा कि अपनी राजनीति के लिए और आदिवासियों के हित के लिए कांग्रेस से अलग होकर राजनीति करनी है, तो वो इस रास्ते पर आगे बढ़े। और इसमें कुछ महत्वपूर्ण बात यह भी थी कि जयपाल सिंह मुंडा ने खुद को कांग्रेस से अलग किया, लेकिन वो ये दिखाना चाहते थे कि जो राष्ट्रवादी संघर्ष की रूपरेखा है वो उससे पूरी तरह से अलग नहीं है। आ, लेकिन कांग्रेस के जो नेता थे वो ये मानने के लिए तैयार नहीं थे। और ऐसा अगर हम कुछ उन लोगों के बीच में जो चिट्ठी पत्री का आदान प्रदान हुआ उसको देखें तो ऐसा प्रतीत होता है कि शायद कांग्रेस के नेताओं ने उन्हें ज्यादा दूर करने की कोशिश की। इसमें मैं एक चीज का उल्लेख करना चाहूंगा कि उन्नीस सौ उनतालीस में जयपाल सिंह और राजेंद्र प्रसाद के बीच हुए पत्राचार से कुछ रोचक बातें सामने आती हैं। आदिवासी महासभा का अध्यक्ष बनने के बाद 14 जून उन्नीस सौ उनतालीस को राजेंद्र प्रसाद को लिखे पत्र में जयपाल सिंह ने यह लिखा कि जब मैं रांची में आपसे मिला था तो मैंने आपके सामने आदिवासी सभा के लक्ष्यों को और उद्देश्यों को रखा था। मैं आपको यह आश्वस्त करना चाहता था कि आदिवासी सभा यानी कि आदिवासी महासभा के लक्ष्य और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सिद्धांत में समरसता है। छोटा नागपुर और संथाल परगना के आदिवासी और गैर आदिवासी सभी लोग संपूर्ण भारत और अपने गृह क्षेत्र के लिए पूर्ण स्वराज चाहते हैं।
राजेंद्र प्रसाद ने 3 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को इस पत्र का जवाब दिया, जिसमें अन्य बातों के अलावा उन्होंने यह भी लिखा कि आदिवासी सभा ने कांग्रेस के उम्मीदवारों के खिलाफ अपने उम्मीदवारों को उतारने का फैसला किया। ऐसे में मैं यह नहीं समझ पा रहा हूं कि यह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ समरसता का दावा कैसे कर सकती है। और यह भी अपने आप में एक रोचक बात है कि ठक्कर बप्पा जो कि आदिवासी इलाकों में काम करते थे, उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को यह सुझाव दिया कि जो जयपाल, क्योंकि ये कांग्रेस के नेताओं का जोर इस पर था कि जो कुछ भी रहे वो कांग्रेस के भीतर रहे, हर तरह की आवाजें, आदिवासियों की आवाजें भी, तो उन्होंने इन पर जोर दिया, ठक्कर बप्पा ने इनको राजेंद्र प्रसाद को ये सुझाव दिया कि वो एक ऐसा गैर राजनीतिक संगठन खड़ा करें जो आदिवासियों की जितनी तरह की शिकायतें हैं वो अपने भीतर समेटे और उन्हें वो कांग्रेस के भीतर ले आए। और बाद में ये ये रोचक तथ्य है और मैं इसको थोड़ा सा सिर्फ यहाँ पर इसका उल्लेख करना चाहता हूँ कि जो वनवासी कल्याण आश्रम का जो गठन करने वाले जो लेख जो शख्सियत थे, उनको उसके पीछे भी ये सुझाव जो मुख्यमंत्री थे मध्य प्रदेश के रविशंकर शुक्ल, उनको भी ये सुझाव, रविशंकर शुक्ल एक बार जा रहे थे और झारखंड में उन पर उनके खिलाफ कुछ काले झंडे दिखा दिए गए, उन पर नारे लगाए गए, तो वो काफी नाराज हुए और उन्हें ये लगा कि ईसाई मिशनरियों का यह काम है। तो आ, उनको भी ठक्कर बप्पा की तरफ से सुझाव आया कि इनसे ईसाई मिशनरियों के से निपटने का एक, क्योंकि वो मानते थे कि खतरा होश बन सकते हैं हिंदुस्तान के लिए, तो इनसे निपटने का यही तरीका है कि आप एक ऐसा संगठन खड़ा करें जो कि राष्ट्रवादी विचारों का प्रसार करे। और फिर यही एक आधार भूमि बना कि किस तरीके से जो रमाकांत देशपांडे, जिन्होंने बाद में चलकर वनवासी कल्याण आश्रम की स्थापना की, जो कि आरएसएस का ट्राइबल विंग माना जाता है, तो उनको सबसे पहले नियुक्त करवाया गया वहां पर जशपुर में, और फिर धीरे धीरे करके ये कहानी आगे बढ़ी। तो ये एक सोच हमेशा से रही है कि जो आदिवासियों के भीतर जो अलग आवाजें रही हैं उन्हें कांग्रेस के भीतर ही समायोजित किया जाए। कई बार इसके दूसरे तरह के नतीजे भी सामने आए हैं, जैसे मैंने वनवासी कल्याण आश्रम के संदर्भ में बताया। अब जो जयपाल सिंह की पूरी राजनीति थी उसमें गांधी के प्रति भी एक तरह का अनाकर्षण था, उनके प्रति वो खुद को आकर्षित नहीं पाते थे। खासतौर पे उन्हें एक तो बिहार के कांग्रेस के नेताओं ने स्वीकार नहीं कर रहे थे। जब गांधी 1940 में रामगढ़ अधिवेशन में आए थे तो उन्होंने रांची में बंद का आह्वान किया था। वह आह्वान कितना सफल रहा था, कितना विफल रहा था, ये एक अलग वाद विवाद का विषय है। मुख्य मुद्दा है कि उन्होंने गांधी की सर्वोच्चता को नहीं माना था एक नेता के रूप में। और जब संविधान सभा में वो थे तो बार बार यह बात आ रही थी कि शराबबंदी लागू की जाए।
तो गांधी के प्रति जो इनका एक विकर्षण था, एक दूरी थी, उसका एक कारण यह भी था कि महात्मा गांधी की, की जो बातें जो जिस तरीके से वो कहते थे उसमें थोड़ी धार्मिक प्रतीक भी आते थे, शराबबंदी पर वो जोर देते थे और उनका जोर इस पर भी था कि जो शाकाहार है उसको बढ़ावा दिया जाना चाहिए। तो इन सारे पहलुओं के कारण जयपाल सिंह ने बहुत ही खुलकर ये जो शराबबंदी की बात आई संविधान सभा में उसका विरोध किया। और निश्चित रूप से जब यह प्रस्ताव आया उसके पीछे गांधी के विचारों का एक प्रभाव था कि शराबबंदी लागू की जानी चाहिए, लेकिन जयपाल सिंह ने इस बात पर जोर दिया कि जो आदिवासी हैं वो उनकी परंपरा का यह भाग है और आदिवासी समुदायों में शराब का प्रचलन परंपरागत है। आदिवासी क्षेत्रों में चावल से बनी हल्की शराब, जिसे झारखंड में हंडिया कहा जाता है, हर धार्मिक अनुष्ठान में उपयोग में लाई जाती है। इसलिए यदि शराबबंदी के दायरे में इसे भी लाया जाएगा तो यह देश के सबसे प्राचीन लोगों के धार्मिक अधिकारों में हस्तक्षेप होगा। और इसके बाद इस तरह की तर्कों के बाद और कुछ और लोगों ने इसका विरोध किया, तब इसे संविधान के नीति निदेशक तत्व के रूप में अनुच्छेद सैंतालीस में शामिल किया गया। इसका अर्थ यह है कि संविधान सभा ने शराब पीने को गैर कानूनी कार्य के रूप में स्वीकार नहीं किया, बल्कि इसे एक ऐसे आदर्श के रूप में देखा जिसे हासिल करने की कोशिश की जानी चाहिए। तो इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि बाद में भी जब वो कांग्रेस में शामिल हो गए तब भी कुछ सभाओं में उन्होंने महात्मा गांधी की अहिंसा की नीति का तकरीबन माखौल उड़ाया और ये कहा कि ये बहुत ही आकर्षक नीति नहीं है। इसके अलावा एक हम इस बात को भी देख सकते हैं, जैसे मैंने पहले उल्लेख किया कि जो जयपाल सिंह मुंडा थे उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि किस तरीके से जो आदिवासी हैं उनके हितों की सुरक्षा की जाए। ये उनके लिए सबसे प्रमुख प्रश्न था और इसी प्रश्न के आसपास उन्होंने अपने पूरी राजनीति को केंद्रित करने की कोशिश की। और झारखंड राज्य की जो उनकी मांग थी, यह बात हमें हमेशा याद रखनी चाहिए कि वो वर्तमान झारखंड राज्य सिर्फ उसमें नहीं था, बल्कि जब उन्होंने फजल अली जो कमीशन था, जब वो रांची आया था तो उसको जो उनकी पार्टी की तरफ से जो मेमोरेंडम दिया गया उसमें उड़ीसा का भाग भी सम्मिलित था, मध्य प्रदेश का भाग भी कुछ सम्मिलित था। तो ये जो आसपास का एक पूरा एक इलाका बनता है, छत्तीसगढ़ का कुछ हिस्सा, कुछ मध्य प्रदेश का हिस्सा और उड़ीसा के कुछ जिले, कुछ पश्चिम बंगाल का हिस्सा, इन सब चीजों को आदिवासी क्षेत्रों को मिलाकर एक वृहद झारखंड की परिकल्पना उनकी थी। उस समय यह मांग नहीं मानी गई राज्य पुनर्गठन आयोग के द्वारा। तर्क यह दिया गया कि बिहार के जो नेता हैं उनका तीखा विरोध है कि बिहार तो पूरी तरीके से कंगाल हो जाएगा क्योंकि सारा का सारा जो संसाधन है वो तो दक्षिण बिहार में है जो कि अब झारखंड का हिस्सा है। और दूसरा इसमें यह भी कहा गया कि हमने भाषा को एक प्रमुख आधार माना है और इस तरह की चीजें झारखंड में नहीं दिखती हैं, तो वहां पर यह मांग स्वीकार नहीं की गई। जयपाल सिंह हमेशा इसके लिए कोशिश करते रहे।
लेकिन जो एक महत्वपूर्ण चीज़ है कि जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस या गांधीवादी राजनीति से आ रही थी कि पहले हमारे पहले दुश्मन के रूप में अंग्रेज हैं और जो मुस्लिम लीग की राजनीति है हमें उससे दूर रहना है, तो इस तरह के तर्क को जयपाल सिंह ने कभी स्वीकार नहीं किया। मुस्लिम लीग से भी उनका नज़दीकी ताल्लुक रहा, खासतौर पे जो वर्तमान बांग्लादेश है तो उस इलाके के जो मुस्लिम लीग के नेता थे वो काफ़ी हद तक जो आदिवासी महासभा थी उसकी बैठकों में आते थे और खुद ये भी जाते थे, यानी कि जयपाल सिंह भी जाते थे। लेकिन हमें यह ध्यान रखने की जरूरत है कि जयपाल सिंह ने कभी भी इसको एक मांग, इस मांग को स्वीकार नहीं किया, इस या इसका स्वागत नहीं किया कि एक अलग पाकिस्तान देश बनना चाहिए। और उन्होंने मुस्लिम लीग से अपना संबंध भी पूरी तरीके से खत्म कर दिया डायरेक्ट एक्शन डे के दिन। और उसके बाद जब वो संविधान सभा में सम्मिलित होते हैं तो वो पूरी तरीके से भारतीय राष्ट्रवाद के प्रति एक सम्मान दिखाते हैं। हालांकि जो उनकी जो एक प्रमुख मांग थी कि आदिवासियों के लिए अलग पहचान का या अलग राज्य का निर्माण होना चाहिए, वो उस पर कायम रहे। और यहाँ अगर हम यह देखेंगे कि वो किस तरीके से आदिवासियों के अधिकारों की बात कर रहे हैं तो बहुत ही रोचक बातें सामने आएंगी, क्योंकि वो खुद ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए थे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के हॉकी खिलाड़ी थे, तो उन्हें उनके लिए बहुत बातें आकर्षक नहीं थी जिसमें कि कई बार आदिवासियों के जीवन को कुछ हद तक रोमांटिसाइज कर दिया जाता है या यह माना जाता है कि वो जो पारंपरिक शैली में अपनी जिंदगी जी रहे हैं वही ठीक है। तो जयपाल सिंह यह चाहते थे कि वे अपने क्षेत्र से आगे बढ़ते हुए समस्त आदिवासी क्षेत्रों की एक पहचान के निर्माण करें और उसे भारतीय व्यापक भारतीय राष्ट्र की एक इकाई बनाएं जो स्थानीय स्तर पर विकास करते हुए देश की मजबूती में योगदान दे। उन्नीस सौ उनतालीस में आदिवासी महासभा के अधिवेशन में उन्होंने दो संबोधन दिए। पहला संबोधन एक दिन एक संबोधन दिया और फिर दूसरे दिन दिया। जो, जो दूसरे दिन का उनका संबोधन था उसमें जयपाल सिंह ने यह कहा कि भले ही इस समय वे मुख्य रूप से छोटा नागपुर क्षेत्र के आदिवासियों के हितों की बात कर रहे हैं, किंतु वे किसी भी स्तर पर एक संकुचित या पृथक झारखंडी या आदिवासी अस्मिता के हिमायती नहीं हैं। उन्होंने यह साफ किया कि तात्कालिक अनिवार्यताओं के कारण आंदोलन अपनी पूरी ताकत छोटा नागपुर में लगा रहा है, लेकिन इस आंदोलन की भावना ज्यादा व्यापक है। वे यह चाहते थे कि देश के अन्य इलाकों में रह रहे आदिवासियों को भी एक संगठन की छतरी के नीचे लाया जाए। एक पृथक आदिवासी राज्य की उनकी परिकल्पना का मूल आधार यह था कि एक ऐसे राज्य में जहां आदिवासी अल्पसंख्यक के रूप में होते हैं, वहां नेताओं या मंत्रियों को आदिवासियों के हितों पर ध्यान देने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि आदिवासियों का कोई राजनीतिक प्रभाव नहीं होता है। उनके हितों की जानबूझकर कुर्बानी दे दी जाती है या उनकी उपेक्षा की जाती है।
एक ऐसी विधायिका आदिवासियों के हितों को वास्तविक रूप में नहीं समझ सकती है जिसके सदस्यों के एक बड़े भाग का आदिवासियों के जीवन से कोई परिचय ही ना हो। इसलिए उन्होंने एक ऐसे आदिवासी राज्य की परिकल्पना की जिसके प्रशासन में प्रशासन की मशीनरी का मुख्य लक्ष्य आदिवासियों की समृद्धि और भलाई हो। जयपाल सिंह यह चाहते थे कि वे जो आदिवासियों के भीतर जो एक संकुचित पहचान को बढ़ावा दे, दिया जा रहा था, वे उसके खिलाफ थे। उन्होंने आदिवासियों की स्थिति को हिंदुओं और मुस्लिमों से अलग माना, क्योंकि जहां हिंदू और मुस्लिम सामाजिक आज़ादी के मसले पर संघर्ष कर रहे थे, वहीं आदिवासियों ने लोकतंत्र, विवाह कानून, स्त्री पुरुष समानता, ग्रामीण शासन व्यवस्था और सरल जीवन से जुड़े मसलों को काफी पहले सुलझा लिया था। उनके अनुसार आदिवासी सरल हैं और इन्हें आसानी से संतुष्ट किया जा सकता है तथा निजी और सार्वजनिक सार्वजनिक नैतिकता की उनकी भावना काफी उच्च है। अपने राजनीतिक जीवन में प्रवेश के पहले वर्ष में ही उन्होंने राजेंद्र प्रसाद को लिखी एक चिट्ठी में यह स्पष्ट किया कि यदि कोई आदिवासी हिंदू धर्म, इस्लाम या किसी अन्य धर्म को अपना लेता है तो उस, उसकी आदिवासी पहचान खत्म नहीं होती है। इसी पत्र में उन्होंने यह भी कहा कि सरकार को हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, बौद्ध, ब्रह्म समाज या किसी अन्य मिशन के संदर्भ में तटस्थ रहना चाहिए। अब यहाँ एक रोचक बात का मैं थोड़ा उल्लेख करना चाहूंगा जो कि इनके जीवन के आखिरी समय में हुआ था और आजकल भी इस पर काफी जोर दिया जाता, दिया जा रहा है, खासतौर पे जो दक्षिणपंथी राजनीति का नेतृत्व करने वाले दल हैं उनके द्वारा। इंदिरा गांधी जब प्रधानमंत्री थीं तो आदिवासी क्षेत्र से आने वाले एक नेता थे कार्तिक उरांव, कांग्रेस के नेता थे, और कार्तिक उरांव ने यह अभियान चलाया कि जिन आदिवासियों ने ईसाई या इस्लाम धर्म को अपना लिया है उन्हें अनुसूचित जनजाति के रूप में मान्यता नहीं दी जाए। उन्होंने इससे संबंधित एक ज्ञापन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को सौंपा था, जिस पर संसद के दोनों सदनों के 348 सांसदों के हस्ताक्षर थे। जयपाल सिंह ने आदिवासियों के बीच धार्मिक आधार पर इस विभाजन का विरोध किया। इंदिरा गांधी ने अपनी राजनीतिक सूझबूझ से इस मुद्दे को रफा दफा करवा दिया, क्योंकि वे इसे आदिवासी समाज के भीतर बंटवारे को जन्म देने वाला मानती थी। यह भी गौरतलब है कि आदिवासी महासभा मुख्य रूप से आदिवासियों का संगठन था। झारखंड पार्टी के निर्माण के बाद ही, जो कि मैंने उल्लेख किया कि जब वो झारखंड पार्टी बनाते हैं तो वो ज्यादा विस्तार से अलग तरह की राजनीति की तरफ आगे बढ़ते हैं। जयपाल सिंह, अगर हम शिक्षा की बात करें तो जयपाल सिंह यह चाहते थे कि जो आदिवासी हैं वो आधुनिक शिक्षा से अलग ना हों, बल्कि वे उन उन तक इस शिक्षा की पहुंच बढ़ाना चाहते थे। उनकी मुख्य चिंता यह थी कि आदिवासियों की शिक्षा के लिए पर्याप्त व्यवस्था नहीं की जा रही है। आदिवासी महासभा के उन्नीस सौ उनतालीस के अधिवेशन के अपने पहले संबोधन में उन्होंने आदिवासियों की शिक्षा की उपेक्षा के लिए सरकार की आलोचना की। उन्होंने कहा कि शिक्षा हमारी सबसे बड़ी जरूरत है, आदिवासी शायद सबसे पिछड़े हुए समूह हैं, इसलिए उन्हें शिक्षा सुविधाओं की सबसे ज्यादा आवश्यकता है।
उनका मुख्य जोर इस पर था कि आदिवासियों को ऐसी विशिष्ट सुविधाएं दी जाए जिनसे वे अपनी भूमि और संसाधनों पर हक हक हासिल कर पाएं और उनकी सुरक्षा कर पाएं। और आ, उन्होंने यह कहा कि आदिवासियों को कर्ज से मुक्त करने का प्रयास होना चाहिए और खेती के उच्च साधनों तक और बाजार तक उनकी पहुंच होनी चाहिए। इसके अलावा जो एक महत्वपूर्ण बात है वह यह कि जयपाल सिंह ये चाहते थे कि आदिवासी संस्कृति के बेहतर पहलुओं को कायम रखते हुए नवीन और वैज्ञानिक पहलुओं को जोड़ा जाए। उन्होंने यह प्रश्न किया कि आखिर आदिवासियों की प्रथाओं के अच्छे पहलुओं को कायम रखते हुए उन्हें प्रोत्साहन क्यों नहीं दिया जा सकता है। उन्होंने यह कहा कि मुझे इस बात का कोई कारण नजर नहीं आता है कि आखिर आदिवासियों की शिक्षा और स्वच्छता तथा सफाई के प्रसार और उनकी खेती की पद्धति में सुधार और ऐसे ही अन्य मसलों का उनकी परंपरा और वयस्क विवाह की प्रथा तथा खाने पीने आदि में कोई रोक टोक ना होने जैसे सरल किंतु बहुत से मायनों में प्रशंसनीय नियमों के साथ समन्वय क्यों नहीं हो सकता। यानी वो ये कहना चाह रहे हैं कि जो आधुनिकता के रूपक हैं आ, उनका हम बहुत अच्छे तरीके से आदिवासियों की अच्छी प्रथाओं के साथ समन्वय कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि वो यह मानते हैं कि आदिवासियों की जो परंपराएं हैं, प्रथाएं हैं, उसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिस पे गर्व किया जाए, लेकिन वो यह मानने के लिए तैयार नहीं है कि वो सब कुछ ही अच्छा है। तो वो ये चाहते हैं कि जो आधुनिक शिक्षा है या आधुनिकता के जो अन्य साधन या संसाधन हमें मिलते हैं उससे आदिवासियों के जीवन को बेहतर बनाया जाए। उन्होंने आदिवासियों को सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराने की वकालत की और यह कहा कि आदिवासी अभी भी इतने सरल हैं कि सामाजिक सुरक्षा के बगैर उन्हें अभी भी आसानी से धोखा दिया जा सकता है और वे आसानी से बाहर से आए साहूकारों के शिकार हो जाते हैं। ये साहूकार उनकी जमीन हड़प लेते हैं और धरती पुत्र आदिवासी मजदूर या पाडू किसान या झूम खेती करने वाले किसान बनकर रह जाते हैं। अब आदिवासी महासभा के अपने पहले संबोधन में उन्होंने खेती, लोक स्वास्थ्य में सुधार, ग्रामीण विकास में बढ़ोतरी, उद्योग उद्योगों तथा प्रशासन को बेहतर बनाने के माध्यम से आदिवासियों की स्थिति को बेहतर बनाने पर बल दिया। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह भी है कि उन्होंने आदिवासियों के जीवन में वन विभाग के बढ़ते नियंत्रण और हस्तक्षेप की आलोचना की। उन्होंने स्वीकार किया कि वनों में रहने वाले आदिवासी वन अधिकारियों के दमन, वन अपराधों के लिए सख्त जुर्माने के प्रावधान, चराई और ईंधन की लकड़ियों, घास और खाने योग्य फलों पर लगे अत्यधिक प्रतिबंध का सामना कर रहे हैं, जो कि गहरे असंतोष का विषय है। ये सारे मुद्दे आज भी आ, काफी हद तक प्रासंगिक हैं। अगर हम आ, यह बात हटा दें कि ये बात जयपाल सिंह मुंडा ने कही है और आज से तकरीबन 80 साल पहले कही है, तब भी ये बातें लगेंगी कि आज की ही बात है। आज भी वन विभाग का नियंत्रण आदिवासियों के जीवन पर काफी है। अलग तर, अलग तरह के कानूनों के बन जाने से कुछ सुधार हुआ है, पर पूरी तरह तरह से सुधार हुआ है ऐसा हम नहीं कह सकते हैं। आ, मैं मुख्य रूप से इस बात पर यहाँ जोर देना चाह रहा हूँ कि आ, अगर हम जयपाल सिंह मुंडा के इन विचारों को देखते हैं तो उससे यह बात सामने आती है कि वो यह मान कर चलते हैं कि आदिवासियों का कल्याण तब तक नहीं होगा जब तक वो एक बहुत ही केंद्रीकृत व्यवस्था के भीतर रहेंगे। उस केंद्रीकृत व्यवस्था से अलग उनका कहना है कि आदिवासियों को यह अधिकार मिलना चाहिए कि वे अपने संसाधनों पर खुद अपना हक जताएं, उनका प्रबंधन करें और जो दूसरी संस्थाएं हैं उनकी जकड़न कमजोर हो। और इसके साथ ही इसका मतलब यह नहीं है कि वो पूरी तरीके से एक अलग आदिवासी देश की बात कर रहे हैं, वो यह मान के चल रहे हैं कि भारतीय राष्ट्र राज्य के भीतर व्यवस्था होनी चाहिए। दूसरी बात जो इस पूरे वर्णन से आती है वो यह कि वे इस बहुत ही सोच विचार के साथ आदिवासियों की परंपराओं की अच्छी चीजों को कायम रखने और कुछ चीजों में सुधार करने की वकालत करते हैं और वे चाहते हैं कि आदिवासी युवा शिक्षा हासिल करें, वे चाहते हैं कि वे जो आधुनिक जीवन की तमाम सुविधाएं हैं उनका भी उपभोग करते हुए आगे बढ़ें। तो ये एक संतुलन लाने की वो कोशिश करते हैं, पूर्ण नकार किसी चीज का नहीं है, यानी वो ये नहीं कहते हैं कि हमें पूरी तरीके से मशीनरी का विरोध करना चाहिए, तकनीक का विरोध करना चाहिए, आधुनिक शिक्षा का विरोध करना चाहिए। और वे यह भी आ, मानने के लिए तैयार नहीं है कि जो आदिवासियों का जीवन है उसमें सब कुछ पिछड़ा है, सब कुछ ऐसा है जिसको बिल्कुल ही बदलने की जरूरत है, या उनके जीवन की जो परंपराएं हैं, जो तथाकथित मुख्य धारा का समाज है, अगर उसको अच्छा नहीं लगता है तो गलत ही है, बल्कि वो उसके लिए बहुत ही जोरदार तरीके से सामने आते हैं। और मैंने इस बात को आपके सामने रखा भी कि जब वो अपनी बातें रखते हैं संविधान सभा में शराबबंदी के खिलाफ, तो वो इस रूप में सामने आती हैं। मैं ये कहूँगा कि अगर हम ये देखें, दो पहलुओं पर मैं जोर देकर अपनी बातों को खत्म करूंगा। एक तो ये कि वर्तमान जो जयपाल सिंह एक नेता के रूप में संविधान सभा में और उसके पहले भी लगातार खुद को एबोरिजिनल पहचान से जोड़ते हैं और संविधान सभा में और अपने अन्य भाषणों और लेखों में भी वे खुद को जंगली या आदिवासी के रूप में प्रस्तुत करते हैं। यह सभी आदिवासी अवधारणा के प्रति उनके गहरे जुड़ाव को ही दर्शाता है। बहुत से विद्वान हैं, वर्जीनियस खाका और दूसरे कई विद्वान जो यह मानते हैं कि भारत में मूल निवासी या आदिवासी शब्द का प्रयोग वर्तमान झारखंड क्षेत्र में ही 1920 के दशक में आरंभ हुआ।
लेकिन वे यह भी कहते हैं कि पूरे देश में कोई समूह यह दावा नहीं कर सकता है कि वही देश का मूल निवासी है। इसलिए यह मुमकिन है कि कोई भी समूह एक साथ मूल निवासी हो भी और मूल निवासी ना भी हो। इस तरह के कई उदाहरण मौजूद हैं। मसलन झारखंड में निवास करने वाले उरांव, मुंडा और बहुत से अन्य समुदायों को भारत देश में और झारखंड में अपने मूल निवास के आधार पर मूल निवासी होने का उनका जो दावा है वह वैध हो सकता है, लेकिन यह साफ नहीं है कि वे असम या बंगाल में मूल निवासी होने का दावा कर सकते हैं या नहीं, जहां वे तकरीबन एक सदी पहले जाकर बसे हैं। खाखा का यह मानना है कि भारत की जनजातियों ने आदिवासी पहचान को अपना लिया है, लेकिन अगर हम जयपाल सिंह की बात करें तो जयपाल सिंह ने मानव शास्त्र या एंथ्रोपोलॉजी के गहन अध्ययन के आधार पर आदिवासियों के भारत का मूल निवासी होने का दावा नहीं किया था। हालांकि जो मानव शास्त्री हैं वे भी मोटे तौर पर स्वीकार करते हैं कि झारखंड के निवासी कम से कम उस क्षेत्र के मूल निवासी हैं। ऐसे में महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि क्या मौजूदा समय में मूल निवासी अधिकारों से संबंधित विमर्श और जयपाल सिंह के विचारों में किसी तरह का साम्य है, किसी तरह की समानता है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद इस तरह के विचार काफी बढ़े। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा कई प्रस्ताव भी पारित किए गए। पश्चिमी सैद्धांतिक रूपरेखा में भी मूल निवासियों के अधिकारों के संदर्भ में सैद्धांतिकरण किया गया है। इन विभिन्न सैद्धांतिक विमर्शों को अगर जयपाल सिंह के अधिकारों के बरक्स, विचारों के बरक्स रखकर देखा जाए तो निसंदेह यह बात सामने आती है कि यद्यप जयपाल सिंह ने कोई ठोस सैद्धांतिक लेखन नहीं किया, लेकिन उनके विचारों में वे सूत्र मौजूद हैं जो मूल निवासियों या इंडिजिनस पीपल्स के अधिकारों से संबंधित विमर्श में सामने आते हैं। मिसाल के तौर पर हम सितंबर 2007 में पारित मूल निवासियों के अधिकारों की उद्घोषणा पर विचार करते हैं। इसके अनुसार मूल निवासियों की राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक संरचनाओं का सम्मान किया जाना चाहिए तथा उनकी सांस्कृतिक और आध्यात्मिक परंपराओं की हिफाजत होनी चाहिए तथा जमीन, भूक्षेत्र और संसाधनों पर उनके अधिकारों को मान्यता मिलनी चाहिए। इस घोषणा पत्र के अनुच्छेद 10, 26 और 29 में मूल निवासियों को उनकी पारंपरिक जमीन और संसाधनों पर हक देने का उल्लेख किया गया है। इसी तरह 1980 के दशक में उदारवादी सैद्धांतिक रूपरेखा के भीतर बहुत सारा लेखन हुआ, जिसमें कि मूल निवासियों के उनके संसाधनों पर अधिकार को लेकर कुछ महत्वपूर्ण सूत्रीकरण किए गए और ये रेखांकित किया गया कि सिर्फ पारंपरिक उदारवादी व्यक्तिगत अधिकार, यानी कि जो इंडिविजुअल राइट्स होते हैं, इंडिविजुअल लिबरल राइट्स होते हैं, उनकी समूहों के हितों, उनके माध्यम से ही सिर्फ समूहों के हितों की रक्षा नहीं की जा सकती है। यानी कि ये जो पूरा डिबेट है कि अगर आप जो लिबरलिज्म और कम्युनिटेरियनिज्म के बीच में जो राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी हैं वो जानते हैं और बाकी सब लोग भी इस चीज़ से वाकिफ होंगे कि ये एक डिस्कोर्स आया कि अगर आप सिर्फ लिबरल इंडिविजुअल राइट्स की बात करते हैं तो वो काफ़ी नहीं है। ज़रूरत इस बात की है कि आप कम्युनिटी राइट्स को भी, उनके कल्चरल राइट्स को भी मान्यता दें। और इसमें बहुत से जो विद्वान हैं, जैसे मिसाल के तौर पर विल किमलिका ने बहुसंस्कृतिवाद से संबंधित अपने सैद्धांतिकरण में यह रेखांकित किया है कि मूल निवासियों को स्वशासन और जमीन का हक है। यदि इन समूहों को ये अधिकार नहीं दिए जाते हैं तो वे अपनी सामाजिक संस्कृति खो देंगे और उन्हें वह संदर्भ भी नहीं मिलेगा जिसमें वे अपने व्यक्तिगत आज़ादी का सही तरीके से उपयोग कर सकते हों। विल किमलिका मुख्य रूप से सैद्धांतिक संदर्भ में अपने विचारों को रखते हैं, किंतु जेम्स टेली इससे आगे बढ़ते हुए इस बात पर जोर देते हैं कि मूल निवासियों और गैर मूल निवासियों के बीच संबंध जो हैं वो आ, तीन तरह के कन्वेंशंस पर आधारित होने चाहिए। ये कन्वेंशंस है मान्यता, निरंतरता और सहमति। इसका अर्थ यह है कि गैर मूल निवासी राष्ट्रों के साथ मूल निवासी राष्ट्रों को भी मान्यता दी जानी चाहिए, अर्थात मूल निवासी लोगों के एक राष्ट्र होने की भावना को संदेह से या पृथक्करण की मांग के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए। मूल निवासियों के कानूनों और परंपराओं की निरंतरता को स्वीकार किया जाना चाहिए और गैर मूल निवासियों और मूल निवासी लोगों के बीच संबंधों में लोकतांत्रिक मानों को स्वीकार किया जाना चाहिए। इसका सीधे तौर पर मतलब यह है कि अगर हमारे देश के भीतर कोई एक समूह है जो अपने आप को इंडिजिनस होने का दावा करता है, तो जो व्यापक समूह है, जो हमारे देश की जो एक व्यापक पहचान है या जो व्यापक शासन व्यवस्था है, उसको यह हक नहीं है कि वो अपनी पहचान को, अपने नियमों को, अपने कानूनों को जबरदस्ती उस पर थोपे। और अगर हम जयपाल सिंह के लेखन को देखें तो उन्होंने आदिवासियों के शासन प्रबंधन को मुख्य रूप से आदिवासी प्रतिनिधियों को देने पर जोर दिया तथा मौजूदा कानूनों से आगे जाकर ऐसे कानूनों को बनाने पर बल दिया जिससे आदिवासियों के जल, जंगल और जमीन पर हक को सुरक्षित रखा जा सके। वे आदिवासियों के जल, जंगल और जमीन पर हक, हक के मुखर समर्थक के रूप में सामने आते हैं, वन विभाग के मनमानेपन का विरोध करते हैं, लेकिन उनके आदिवासी की तस्वीर कल कारखानों और तकनीक से दूर हटकर अत्यंत सरल और प्रकृति की गोद में जीवन व्यतीत करने वाले आदिवासी की तस्वीर नहीं है। और इस संदर्भ में हम देखें तो हमारे देश में भी काफी राजनीति, आदिवासी राजनीति आगे बढ़ी और कई कानून बने जिस पे जिसमें जोर दिया गया कि कम से कम जो वन संसाधन हैं या जो आदिवासी समूह हैं वो अपने गांवों में पांचवें अनुसूची में पेशा कानून के रूप में एक स्वायत्त जीवन जी पाए। वन अधिकार कानून से कुछ अधिकार दिए गए। तो ये इस तरह की बातें हम बहुत ही साफ तौर पर जयपाल सिंह के लेखन में भी पाते हैं। जो ये बात है कि वो यह चाहते थे, उनकी कोशिश यह भी थी कि जो आदिवासी हैं झारखंड क्षेत्र में उन्हें वहां लगने वाले कल कारखानों में नौकरी मिले, और उन्होंने बल्कि काफी आरोप भी लगाया टाटा पर कि वो जो कारखाने लगा रहे हैं उसमें वो बिहारी या जो गैर आदिवासी लोग हैं उनको बड़े काम दे रहे हैं और बहुत छोटे-छोटे जो काम होते हैं वो आदिवासियों के हिस्से में आ रहे हैं। उन्होंने यह कोशिश भी की कि आदिवासी अपना एक ट्रेड यूनियन भी बना पाएं और जो मजदूर हैं वो अपने अधिकारों के लिए लड़ पाएं। तो ये एक जो मोटे तौर पर बात है, उससे आगे बढ़ते हुए मैं एक आखिरी बिंदु पर बात कहूँगा और दो तीन बस आलोचनाएं या सीमाएं जयपाल सिंह की राजनीति की मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। एक बात तो यह है कि अगर हम वर्तमान समय में आदिवासी क्षेत्र की राजनीति को देखें तो उसमें और ख़ास तौर पे वो बिल्कुल कई बार खुले रूप में राजनीति यानी चुनावी राजनीति के रूप में भी आती है और कई बार उतने खुले रूप में चुनावी राजनीति के रूप में नहीं आती है। आ, खुले रूप में चुनावी राजनीति का आ, मतलब यह है कि आ, जो एक आदिवासियों के पृथक धर्म की बात आई उसको झारखंड विधानसभा ने भी अपना प्रस्ताव पारित करके स्वीकार किया। और एक जो राजनीति है जो कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ या फिर वनवासी कल्याण आश्रम के द्वारा आगे बढ़ रही है, तो उसमें हम यह देखेंगे कि जो जयपाल सिंह मुंडा थे वो पूरी तरीके से हम यह नहीं कह सकते हैं कि वो इस तरह की राजनीति से एकदम पहचान से अलग थे, यानी कि उन्होंने ईसाई धर्म को स्वीकार किया था। खुद राजेंद्र प्रसाद ने जब आज़ादी के पहले के दौर में रांची के जो बिशप थे या चर्च के जो सबसे प्रमुख अधिकारी थे उनको चिट्ठी लिखी थी और उनको यह बताने की कोशिश की थी कि उन्हें जो मुख्य धारा की राजनीति है उसमें रुचि नहीं लेनी चाहिए। अर्थ यह था कि जयपाल सिंह और उनके संगठन को आपको मदद नहीं करनी चाहिए। तो जयपाल सिंह ऐसा नहीं था कि उस राजनीति से बिल्कुल अलग थे, आ, कहीं ना कहीं उनको समर्थन मिलता था आ, या उनके ज्यादा समर्थक वो थे जो कि ईसाई धर्म की तरफ जा चुके थे, आ, लेकिन सिर्फ वही नहीं थे, और भी लोग उनके समर्थक थे, पर एक आधार वहां भी उनका था। लेकिन उन्होंने अपनी राजनीति में कभी इस बात पर जोर नहीं दिया कि जो आदिवासी हैं वो एक ही पहचान को लेकर आगे बढ़ें। मैंने पीछे भी इस बात को बताने की कोशिश की कि वो बार-बार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि आदिवासी की जो पहचान है वो किसी धर्म से जुड़ी हुई नहीं है, वो एक अलग तरीके से सांस्कृतिक मूल्यों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। उनकी जो ये राजनीति है हमें तुलनात्मक रूप से ज्यादा लोकतांत्रिक लगती है, क्योंकि उसके बरक्स जो दूसरी राजनीति आदिवासी क्षेत्रों में 1950 के दशक से उभर कर सामने आई और काफी कोशिशों से उन्होंने अपने आप अपना प्रसार किया, उन्होंने बहुत सारी चीजों, ऐसी चीजों को उन, उन्होंने का मतलब यहाँ पर है, मैं वनवासी कल्याण आश्रम की बात कर रहा हूँ, जो कि हिंदू पहचान को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और उनका सीधे तौर पर यह कहना है कि जो भी आदिवासी हैं हिंदुस्तान में वो आ, हिंदू धर्म को मानने वाले हैं, पिछड़े हुए हिंदू हैं। और एक दूसरी थीसिस वो ये देने की कोशिश करते हैं कि नॉर्थ ईस्ट में जो लोग हैं वो भी, उनका भी एक अपना धर्म होगा जो देशज धर्म है, हिंदू भले ना हो, ईसाई तो बिल्कुल नहीं है। तो ये जो राजनीति है उसके बरक्स अगर हम जयपाल सिंह की राजनीति को देखते हैं तो वो हमें ज्यादा लोकतांत्रिक लगती है। मैंने ये कहने की कोशिश की कि जो वनवासी कल्याण आश्रम की जो पूरी राजनीतिक जो उनका सफर है उसमें भी उन्होंने काफी एक लंबी दूरी तय की है। उन्होंने कई ऐसे मुद्दों को अपनाया है जिसपे वो शुरू में बात नहीं करते थे। मिसाल के तौर पर वो उनका ज्यादा जोर कन्वर्जन वाले मुद्दे पर ही होता था, फिर वो आदिवासियों के अधिकारों की बात करने लगे। अब उनके कम से कम दस्तावेजों में पेशा पर, एफआरए पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता है। जो आदिवासियों का जमीन का विस्थापन होता है उससे वो आ, उसका वो विरोध करते हैं एक संगठन के रूप में। तो उन्होंने अपनी एक दूरी तय की है। लेकिन मैं सिर्फ यह कहना चाह रहा हूँ कि आ, अगर हम एक चाहे वो रमाकांत देशपांडे हो जिन्होंने वनवासी कल्याण आश्रम को बनाया, उनके लेखन को देखें या फिर वनवासी कल्याण आश्रम के दस्तावेजों को देखें और जयपाल सिंह के विचारों को देखें, तो जयपाल सिंह की राजनीति ज़्यादा लोकतांत्रिक नजर आती है आदिवासियों के बरक्स। वो अलग अलग पहचानों को स्वीकार करने के लिए तैयार हैं। वो ये नहीं कह रहे हैं कि अच्छा अगर कोई, चूंकि मैं खुद एक समय में ईसाई धर्म को अपना चुका हूं, तो अगर कोई ऐसा आदिवासी है जो खुलकर कहता है कि नहीं मैं हिंदू हूं, मेरी पहली पहचान हिंदू है, तो मैं उसे स्वीकार नहीं करूंगा। बल्कि वो इस सीमा तक भी लोकतांत्रिक बनते हैं कि 1950 में ये कहते हैं कि सारे के सारे जो उस क्षेत्र में रहने वाले लोग हैं वो उनके संगठन का हिस्सा बन सकते हैं। तो वो मुझे लगता है कि एक ज्यादा लोकतांत्रिक राजनीति के रूप में जयपाल सिंह मुंडा आते हैं। फिर भी मैं ये कहते हुए कि एक राजनीतिक विचारक के रूप में, राजनीतिक एक्टिविस्ट के रूप में अगर मुझे जयपाल सिंह को देखना हो तो मैं कैसे देखूंगा, तो मैं उनकी कुछ दो तीन सीमाओं को रेखांकित करना चाहूंगा जो कई बार व्यवहारिक राजनीति में सूझबूझ की कमी के रूप में लग सकती हैं और कई बार कुछ दूसरे तरह के मुद्दों को प्राथमिकता देने की चाह लग सकती हैं। मिसाल के तौर पर जो मैं पहली बात कहना चाह रहा हूँ वो ये कि जयपाल सिंह ने संविधान सभा में आदिवासियों के भूमि अधिकारों से संबंधित पहले के कानून को कायम रखने और आवश्यकता अनुसार उन्हें मजबूत बनाने पर जोर दिया था, लेकिन झारखंड पार्टी के अध्यक्ष के रूप में या कांग्रेस के सांसद के रूप में उन्होंने आदिवासियों की जमीन हड़पे जाने के खिलाफ जमीनी स्तर पर किसी प्रतिरोध आंदोलन का करने का संगठित प्रयास नहीं किया और वो प्रयास भी नहीं किया जहां पर वो बहुत ज्यादा सरकार को या प्रधानमंत्री को परेशानी में डालने वाले बयान दे रहे हों। जब वो कांग्रेस के सदस्य बन गए थे तब भी। तो एक तरीके से हम कह सकते हैं कि उन, वो उनका ज्यादा जोर जो था वो एक अलग झारखंड राज्य बनाने पर था, पर कई और ऐसे मुद्दे थे जिन पर उन्हें या उनकी पार्टी को जोर देना चाहिए था और मुझे लगता है कि शायद वो उस तरीके से नहीं दे पाए। दूसरा ये कि खुद जयपाल सिंह अपनी पार्टी के भीतर जो एक डेमोक्रेटिक वैल्यूज होते हैं उनको उनका वो बढ़ावा उनको नहीं दे पाए और उनकी पार्टी में 1950 से लेकर उन्नीस तक खुद वही अध्यक्ष रहे और और पार्टी में जो उनकी मर्जी है उसको सर्वोपरि माना गया। हालांकि जब वो कांग्रेस से मिले तो उनकी पार्टी कई नेताओं ने उनके इस निर्णय का विरोध किया, लेकिन उस विरोध का सीधा मतलब यही था कि आप पार्टी छोड़कर चले जाइए। तो वो एक डेमोक्रेटिक एलिमेंट की कमी ऐसा मुझे लगता है कि है। हालांकि ये कहने के साथ मैं यह भी कहूँगा कि जो जितने भी इस तरह के दल हैं और ख़ासतौर पे एक ऐसी स्थिति में जबकि कांग्रेस बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में थी, तो एक राजनीतिक दल को चलाने के लिए पैसे की भी जरूरत होती है, उसमें आपको बड़े दल के दबाव से भी जूझना पड़ता है कि कहीं दल, उनके दल को तोड़ ना लिया जाए, मिला ना लिया जाए। तो आज के दौर में अगर हम अलग अलग तरह के राजनीतिक दलों को देखें जो एक राज्य में केंद्रित हैं, कोई भी राजनीतिक दल हम उठा सकते हैं, राष्ट्रीय जनता दल से लेके तेलुगु देशम पार्टी तक, शिवसेना तक, अकाली दल तक, तो जो एक एक राज्य में केंद्रित पार्टियां हैं उनका व्यवहार भी उससे अलग नहीं है जिस तरह का व्यवहार जयपाल सिंह कर रहे थे। और मुझे लग रहा है कि वो एक लोकता, लोकतांत्रिक राजनीति के शुरुआती दौर में थे, तो मुझे लगता है कि ये जो एक सीमा है उस सीमा को हम ज़्यादा उदार तरीके से समझ सकते हैं अगर हम पूरी की पूरी भारतीय लोकतांत्रिक राजनीति की सीमाओं को देखने की कोशिश करें तब। तीसरे स्तर पे मैं ये कहना चाहूँगा कि जो कांग्रेस में उन्होंने झारखंड पार्टी की का जो विलय किया था वह भी थोड़ी हड़बड़ी या सूझबूझ की कमी को दिखाता है। एक वैकल्पिक राजनीति का प्रस्ताव उनके सामने जयप्रकाश नारायण ने रखा था उन्नीस सौ बावन के चुनाव से पहले, और उन्होंने कहा था कि सोशलिस्टों को और झारखंड पार्टी को मिलकर चुनाव लड़ना चाहिए, और शायद ऐसा होता तो पूरे बिहार में एक बहुत मजबूत चुनौती वो लोग कांग्रेस को दे सकते थे, लेकिन ऐसा लगता है कि उस तरह की राजनीतिक सूझबूझ ये नहीं दिखा पाए। और जब वो कांग्रेस से मिलते हैं तब भी वो ये कहा जाता है, और उन्होंने भी बार बार इस बात पर जोर दिया कि उसमें झारखंड पार्टी के, झारखंड राज्य के बनने की एक सोच थी, पर उस दिशा में कुछ काम नहीं हुआ, तो बहुत ही एक ठोस आश्वासन लेकर वो उस दिशा में आगे नहीं बढ़ पाए। तो ये भी मुझे लगता है कि उनकी राजनीति की एक सीमा थी। पर आ, मैं यह जरूर कहूँगा कि आ, एक राजनेता के रूप में, एक एक्टिविस्ट के रूप में, एक चिंतक के रूप में आ, हम आ, जयपाल सिंह मुंडा को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं यदि हम उनकी बात की राजनीति पर नज़र डालें, खासतौर पर लोकतांत्रिक राजनीति जिस दिशा में आगे बढ़ी, और उनके विचारों में एक बहुत ही साफ गोई दिखती है कि वो आदिवासियों के लिए कौन सा मॉडल चाहते हैं, और उस मॉडल में शहरी जीवन से या आधुनिक संसाधनों से दूर रहने की बात नहीं है। उसमें हालांकि मैं ये नहीं कहूँगा कि सब लोग रोमांटिसाइज ही करते हैं, लेकिन एक खतरा रहता है हमेशा कि आप जब आदिवासियों को एक पारंपरिक जीवन शैली से जुड़ा हुआ मानते हैं तो वो तत्व कहीं ना कहीं आ जाता है कि आप रोमांटिसाइज कर रहे हैं कि हाँ उनका जो जीवन है, जो उनकी प्रथाएं हैं, सब कुछ अच्छा है। और पेशा कानून की आ, खुद प्रोफेसर नंदिनी सुंदर ने भी यही आलोचना की है, आ, इनकी पुस्तक में है कि काफ़ी रोमांटिसाइज करने का एक खतरा उसमें दिखता है कि जो भी प्रथाएं हैं आदिवासियों के सब अच्छी ही हैं, लेकिन जयपाल सिंह के लेखन में, उनके विचारों में ये चीज़ सामने नहीं आती है, और वो खुलकर इस बात को बोलते हैं कि कुछ चीज़ें जरूर हैं आदिवासियों के जीवन में जो कि अच्छी हैं, जिनका संरक्षण किया जाना चाहिए, और इसका फैसला खुद आदिवासी करें कि उन्हें किस चीज़ का रखना है, उनके प्रतिनिधि करें, ना कि कोई और करें। और इसके साथ ही वो इस बात पर भी जोर देते हैं कि हमारी खेती में सुधार हो, हमारी शिक्षा में सुधार हो, हमारी स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार हो, हमारे यहाँ जो युवा हैं उन्हें भी आगे बढ़ने का मौका मिले। तो ये मुझे लगता है कि एक ऐसा मॉडल है जिस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। पीछे मैं मेसा कानून पर कुछ लिखने की कोशिश कर रहा था। मेसा कानून एक ऐसा कानून, और ये मेरा आखिरी बिंदु है, ये एक ऐसा कानून था जो पेसा के साथ बनना था, Municipality Extension to Scheduled Areas Act. तो ये कानून कभी बना नहीं। और इस कानून में ये था कि जिस तरीके के प्रावधान, कुछ विशेष प्रावधान आदिवासियों के लिए पांचवी अनुसूची के गांवों में किए गए हैं ग्राम सभाओं के द्वारा, वैसे ही शहरों में किए जाएं। तो ये कानून कभी नहीं बना क्योंकि बहुत तरह के तर्क आए। एक जो बड़ा तर्क आया 2001 में जब ये पार्लियामेंट में बिल आया था तो स्टैंडिंग कमेटी के पास गया था, तो स्टैंडिंग कमेटी का आर्गुमेंट ये आया कि बहुत सारे जो शहर हैं वहाँ तो अब 10% ही आदिवासी है, मिसाल के तौर पर रांची में या और भी कहीं, ज़्यादा तो बाहर के लोग हैं, तो हमें इस पर ध्यान देना चाहिए कि किस तरीके से इसको किया जाए। और मुझे लगता है कि शायद राजनीतिक दलों को भी यह एहसास हुआ होगा। और फिर जो मेसा को लेकर बिल बना था उसमें बहुत भारी भरकम शर्तें थीं आदिवासियों के पक्ष में कि अगर कोई सोसाइटी बनती है शहर में तो वहां पर आदिवासियों के लिए उनकी जनसंख्या के हिसाब में घर आरक्षित होने चाहिए। अगर शहर में कोई स्कूल है, अच्छा स्कूल प्राइवेट या सरकारी, तो वहां पर आदिवासी बच्चों के लिए उनकी जनसंख्या के हिसाब से सीटें आरक्षित होनी चाहिए। तो शायद ये एक तो तर्क ये आता है कि आदिवासी संगठनों ने बहुत कोशिश नहीं की, दूसरा इस कानून के ना बन पाने का एक बड़ा कारण ये लगता है कि जो स्टैंडिंग कमेटी की जो ये टिप्पणी थी कि भाई लोग तो अब बचे नहीं हैं शहरों में, तो वोटिंग वोटिंग पैटर्न के हिसाब से भी राजनीतिक दलों को ये बहुत अच्छा नहीं लगा कि हम रांची में या किसी भी ऐसे शहर में जाएं, म्यूनिसिपैलिटी में भी, और कहें कि हम एक ऐसा कानून लाने जा रहे हैं गैर आदिवासियों के बीच जाकर जो आदिवासियों को बहुत अधिकार देगा। तो ये कानून नहीं बना। लेकिन मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि शायद इस तरह के कानून जयपाल सिंह मुंडा के विचारों के काफी करीब होते, क्योंकि वो शहरों को एक ऐसे माध्यम के रूप में तब्दील करते जहां पर आदिवासी युवा या आदिवासी लोग एक परंपरा से आधुनिकता की ओर अपने आप को बढ़ा पाते, और फिर ये उनका चयन होता कि वो परंपरा से अपनी संस्कृति, सांस्कृतिक मूल्यों से कितना जुड़े रहना चाहते हैं, अपने पारंपरिक जीवन शैली से कितना जुड़ा रहना चाहते हैं और किस सीमा तक वो अपनाना चाह रहे हैं आधुनिकता से जुड़ी हुई चीजों का। लेकिन वो नहीं हो पाया। पर मुझे लगता है कि अभी भी काफी कुछ करने की जरूरत है जयपाल सिंह मुंडा के विचारों के हिसाब से आदिवासियों को अधिकार देने के लिए। और अगर हम उस दिशा में, यानी कि भारतवर्ष और भारतवर्ष की लोकतांत्रिक व्यवस्था उस दिशा में आगे बढ़ती है, तो निश्चित रूप से हम एक ज़्यादा बेहतरीन लोकतंत्र बनने की दिशा में आगे बढ़ पाएंगे। Thank you.
बहुत बहुत शुक्रिया कमल। आ, बिल्कुल समय पर ख़त्म किया है। आ, और सिर्फ समय पर ही ख़त्म नहीं किया है, जो संरचनात्मक गठन है पूरे लेख का, जिसको तुमने लेक्चर के रूप में प्रस्तुत किया, वो बहुत ही गुथा हुआ था। इसके साथ साथ जो अवधारणात्मक व्याख्या है सिद्धांत को लेकर, वो भी पूरी तरह से इतने छोटे समय में उसको पूरा किया गया, और आलोचनात्मक खुलापन तो है ही।
बहुत सारी चीज़ें हैं और कमल ने जिसे कहा जाता है गागर में सागर को समेट दिया है और जो हमारे दोस्त फेसबुक से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके लिए केवल ये मैं बता रहा हूँ कि कमल की ये पुस्तक है बहुत सारी पुस्तकों में से एक पुस्तक जंगल की हकदारी, राजनीति और संघर्ष जिसमें इस, इसी, इन्हीं इन्हीं पहलुओं के दूसरे आयामों को जिनको कि कमल ने यहाँ पर नहीं छुआ है, उसकी व्याख्या है। तो जो लोग चाहें वो इस किताब को देख सकते हैं। और जो अंग्रेजी पढ़ने वाले लोग हैं इसी किताब से जुड़ा हुआ एक बड़ा मशहूर लेख है कमल का, वो स्टडीज इन इंडियन पॉलिटिक्स के 2018 के अंक में आया है 16 में, वो वो लेख भी पढ़ सकते हैं। बहुत सारे सवाल मेरे पास भी हैं, लेकिन क्योंकि ये मन की बात कार्यक्रम नहीं है, इसलिए मैं और लोगों को आमंत्रित करता हूं और उसके बाद अपने मन की बात बोलूंगा।
सवाल तो सबसे पहले शुक्रिया इतने स्पष्टता से, साफगोई से इस इतने जटिल विषय पर बात रखने के लिए। आ, कमल, कई सवाल हैं, मैं एक आध ही पूछूंगा। आ, और वो कुछ इस तरह है कि आपके इस व्याख्यान में इस चीज पर गौर ज्यादा नहीं दिया गया, पासिंग की तरह ही ये है रेफरेंस कि वो एक स्पोर्ट्स स्टार थे। स्पोर्ट्स स्टार का पॉलिटिकल स्टार में तब्दील होना ना, ये जो रिश्ता है इस पे थोड़ी गहराई से अगर आप अभी नहीं तो बाद में आ, कुछ कर पाए, है ना। और आदिवासियों के बीच स्पोर्ट्स को लेकर और उस समय जो हॉकी है वो तो बहुत ही ये है, और इनफैक्ट राष्ट्रवाद और स्पोर्ट्स में इस पे कुछ कहने की जरूरत है नहीं, बहुत लोगों ने कहा। आ, दूसरा जो एक पक्ष आपने कहा कि भाई आ, कोई भी माइनॉरिटी और अल्पसंख्यक इस रिलीजियस हो या ऐसे शेड्यूल ट्राइब या शेड्यूल कास्ट, तो वो जैसे ही इलेक्टोरल डेमोक्रेसी में पार्टी के रूप में आता है तो वो फिजल आउट हो जाता है, उसकी जो मिलिटेंसी है वो बेसिकली खत्म हो जाती है। तो ये तो बाकियों में मतलब ये एक जनरल सा पॉइंट है, इस पे कुछ स्पेसिफिक आप बोल सकते हैं तो। और हिल ट्राइब से क्या रिश्ता था झारखंड के आदिवासी आंदोलन का, या जयपाल सिंह मुंडा के विचारों में जो बाकी आदिवासी है, हिल ट्राइब का मतलब उस समय होता था नॉर्थ ईस्ट वाले, है ना, तो उस पे कुछ है?
हाँ thank you कमल भाई, बड़ा बड़ा मजा आया, बहुत अच्छा लगा सुन के एकदम। बहुत सी चीजें पता चली। ए, बस एक जिज्ञासा है मेरी कि ये काफी पढ़े लिखे थे, तो क्या ये साइमन कमीशन के समक्ष इन्होंने प्रस्तुति दी थी या first round table, second round table, third round table में ये गए थे, या कोई और था जो आदिवासियों का प्रतिनिधित्व इन मंचों पर करा है? अगर आप थोड़ा बताएं तो मुझे अच्छा लगा। Thank you.
Thank you, बहुत अच्छा प्रेजेंटेशन था। uh, मेरी कुछ बेसिक क्वेरीज हैं जो मैं uh, समझना चाहता हूँ uh, कमल सर से कि uh, अभी तक जो भारतीय राजनीति में हम देखें कि आदिवासियों के उत्थान के लिए बहुत अलग-अलग तरह की नीतियाँ आई हैं, रिजर्वेशन उनमें से एक है, लेकिन हम उसके अगर प्रैक्टिकल एस्पेक्ट को देखें तो हम ये देखते हैं कि रिजर्वेशन जब भी हम शेड्यूल ट्राइब्स की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि कई वजहों से, चाहे वो कॉलोनियल पीरियड में हो या पोस्ट कॉलोनियल पीरियड में हो, आदिवासी एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं, दूसरे से तीसरे, मतलब उनका माइग्रेशन होता रहता है कई वजहों से, कई बार सर्वाइवल के रीजंस की वजह से और कई बार दूसरे कारणों से। तो इनमें जो उनकी अपनी एक पहचान है जो उनको कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है एज ए शेड्यूल ट्राइब, कई बार चैलेंज होती है। कई जगह जो है फॉर एग्जांपल ओरांव कम्युनिटी है, उसमें हम ये देखते हैं कि वो जब वेस्ट बंगाल में या आसाम में जो है उनका स्टेटस एज ए ओबीसी है, शेड्यूल ट्राइब नहीं है वहाँ पर। और वहीं जो दूसरी कम्युनिटीज हैं, जो अन्य दूसरी कम्युनिटीज हैं, वहाँ हम देखते हैं कि आ, कुछ खास पर्टिकुलर ट्राइबल कम्युनिटीज का जो है सोशल जो आ, या जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस है उनमें खास दबदबा है, जिसके वजह से बाकी अन्य जो ट्राइबल कम्युनिटीज है उनको उतना रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल पाता है, इवन कॉन्स्टिट्यूशन उनको वो चीजें प्रोवाइड करता है। तो इस समस्या को कैसे जो है डील किया जा सकता है या देखा जा सकता है इस समस्या को। दूसरा मेरा सवाल है कि हर एक, जैसे कि हिलाल सर ही कहते हैं कि everyone has their own way of modernity, या उनके अलग-अलग तरीके के मॉडर्निटीज होते हैं। तो चाहे जयपाल सिंह मुंडा हो या जो वर्जनिस खाका या कोई भी स्कॉलर, उनके अपने, चाहे एल्विन हो या गुरिये हो, सबके अपने अपने पर्सपेक्टिव हैं ट्राइबल कम्युनिटीज को डिफाइन करने के या उनके उनके उत्थान को लेकर, उनके कल्याण को लेकर के। लेकिन कई बार हम ये देखते हैं कि इवन जो स्कॉलर्स होते हैं या जो एक्सपर्ट्स होते हैं, उनकी राय और जो कम्युनिटीज जो ग्राउंड लेवल पे जो उनका इशू होता है वो काफी डिफरेंट होता है। तो उसको किस तरीके से जो है मेन स्ट्रीम में जो है लाया जा सकता है या उनकी बात को जो है कैसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है जब उनके पास एक्सेस ही नहीं है उन चीजों का, उन इंस्टीट्यूशन उन इंस्टीट्यूशंस का, उस डिस्कोर्स ऑफ नॉलेज का। Thank you.
Star में तब्दील होना वाला जो सवाल है, क्योंकि जब आप सवाल करें तो मेरे दिमाग में इमरान खान की तस्वीर घूम रही थी। <laughs> वो ज़्यादा एक नवजोत सिंह सिद्धू भी अभी हाल फ़िलहाल के समय में है। मुझे लगता है कि इनका जयपाल सिंह जी जो स्वर्ण पदक जीत कर आए थे, मतलब उस टीम के कैप्टन थे वो, तो वो जो मैंने कहा कि एक उन तक उनके पास जब लोग गए कि आप राजनीति में आए, तो वो उसका एक बड़ा कारण ये भी था कि वो काफ़ी उस प्रसिद्धि को हासिल कर चुके थे। और और काफ़ी हद तक ये माना जाता है, उनकी जो बायोग्राफीज मैंने पढ़ी हैं उनसे संबंधित लेख की उस इलाके में हॉकी को लोकप्रिय बनाने में जयपाल सिंह की जो अपना जो एक उन, उनकी जो उपलब्धियां थी उसने काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। और हालांकि बाद में ये भी कहा जाता है कि वो कुछ हद तक खेल की राजनीति का शिकार हुए और जिस स्तर तक ध्यानचंद गए उस हद तक नहीं जा पाए ये। पर इस संदर्भ में मुझे लगता है कि मुझे और ज़्यादा देखने की ज़रूरत होगी कि खेल के का जो इनका जीवन था उसमें इन्हें किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ा। लेकिन हाँ, ये बस मैं अभी यहाँ सिर्फ ये जोड़ना चाह रहा हूँ कि ये एक ऐसे व्यक्ति के रूप में सामने आए थे और उसमें इनके खेल का सबसे महत्वपूर्ण योगदान था अन्य चीज़ों के अलावे, जिसको कि पहले से लोग जानते थे। और आदिवासी महासभा के जब नेता जो पहले से एक संगठन था उनके पास गए कि आप आएँ और हमारे दल को के नेतृत्व को संभालें, तो उसके पीछे एक महत्वपूर्ण कारण था। दूसरा जो आपने हिल ट्राइबल से रिश्ते के बारे में पूछा, उसमें एक चीज़ मुझे मिली अभी तक सीधे तौर पर पढ़ने की कि जब नगा लोगों ने भारत से अलग होने की मांग की, नागालैंड के नेताओं ने, फीजो शायद थे और वो महात्मा गांधी और दूसरे लोगों से मिले थे, तो उस समय जयपाल सिंह मुंडा ने बहुत ही साफ तौर पर बयान देकर ये कहा था कि जो ये इलाका है वो हिंदुस्तान का भाग है और वो इसी रूप में रहेगा। तो वो एक तरीके से जो एक राष्ट्रवादी फ्रेमवर्क था उसके खास तौर पे हिंदुस्तान को आज़ादी मिलने के बाद और जब वो संविधान सभा में चले जाते हैं उसके बाद उसको पूरी तरीके से स्वीकार करते हैं, हालांकि उसके भीतर बहुत ही मजबूती से वो आदिवासियों के हक की बात को रखते हैं। तो अभी मैं इस पे यही कहने की स्थिति में हूँ कि एक उदाहरण मेरे दिमाग में आया, हालांकि वो किस सीमा तक था वो अभी तक मेरी जितनी जानकारी है मुझे लगता है नहीं है कि वहाँ उन्होंने अपनी पार्टी का प्रसार करने की कोशिश की या वहाँ के नेताओं से मिलकर कोई गठबंधन बनाने की कोशिश की। ऐसा मेरी जानकारी में नहीं है, पर मुझे लगता है कि ये भी एक ऐसी चीज़ है जिसको कि मैं और आगे देखने की कोशिश करूंगा कि उनकी राजनीति में जो दूसरे नेता थे वो उनसे किस तरीके से जुड़ाव था। जो आइडेंटिटी के फिजल होने की आपने बात की कि वो थोड़ा धुंधला पड़ जाता है और वो अलग तरीके से, शायद आप यही कहना चाहते हैं कि व्यापक राजनीति की तरफ उनको जाना पड़ता है, एक लोकतांत्रिक राजनीति की मजबूरी है। हालांकि उसके बावजूद जो झारखंड पार्टी थी उसने कभी इस बात में आदिवासियों के मुद्दे को पीछे करने की कोशिश नहीं की। उन्होंने ये कहा कि बाकी लोग भी सदस्य बन सकते हैं झारखंड पार्टी का, लेकिन उनका जो मुख्य एजेंडा था वो झारखंड पार्टी का वो आदिवासियों के हितों को प्रोटेक्ट करना, अलग झारखंड राज्य का निर्माण करना, ये बना रहा। और मैं ये भी कई बार महसूस करता हूँ कि बहुत सारे दल जो हैं वो आ, अपने दरवाजों को खोलने के बावजूद बाद के दौर में भी वो जो उनके मेन जो उनका एक आइडेंटिटी वाला जो एक पहचान वाली जो चीज़ होती है उसको थोड़ा पकड़े रहने की कोशिश करते हैं, और कई बार वो उनके सफलता का कारण भी बनता है, और कई बार जब वो उसको नहीं पकड़ पाते हैं तो कई बार वो विफल भी हो जाते हैं। मेरे दिमाग में बहुजन समाज पार्टी का उदाहरण आ रहा है कि वो आ, उस तरह की आइडेंटिटी पॉलिटिक्स से शायद अपने आप का जो एक संतुलन था वो नहीं बना पाई। इसके अलावा जो निशिकांत सर आपने जो सवाल किया वो एक तो क्लियर है कि जयपाल सिंह उस समय तक इस तरह के मुद्दों पर सक्रिय नहीं थे, तो इस पे मुझे कोई संदेह नहीं है। और मैं बहुत ही तथ्यात्मक फैक्चुअल तरीके से नहीं कह पाऊंगा अभी कि फर्स्ट या सेकेंड राउंड टेबल जो हुआ था उसमें कोई आदिवासी प्रतिनिधि गया था या नहीं, मुझे इसको देखना पड़ेगा। पर ये था कि जो जयपाल सिंह मुंडा थे वो इस राजनीति से आ, में नहीं आए थे और वो उस समय बाहर कोई नौकरी कर रहे थे, और उनकी जो राजनीतिक यात्रा शुरू होती है वो 1938-39 से शुरू होती है, जब वो खुद को आदिवासी महासभा से जोड़ने की कोशिश करते हैं। हमें ये ध्यान रखना होगा कि जब वो आए हिंदुस्तान में वापस और जब उन ये ऐसा लगा कि वो राजनीति में रुचि रख रहे हैं, तो उनके पास आ, मैंने पहले भी इस बात का संकेत किया कि उनके पास कांग्रेस से भी प्रस्ताव आया था, और प्रस्ताव में ये भी था कि उनको बाकायदे कुछ वेतन भी दिया जाएगा जिसमें कि वो कांग्रेस से जुड़कर काम करे, क्योंकि कांग्रेस उस समय इस तरीके से लोगों को जोड़ती थी। आज भी शायद कुछ राजनीतिक दल ऐसा करते ही हैं। तो कई बार जो होल टाइमर वाला कॉन्सेप्ट आता है, तो ये एक था। तो उनके पास कई तरह के विकल्प थे और उसके बाद वो आदिवासी महासभा की तरफ गए, लेकिन उनकी पूरी यात्रा 1939 से ही शुरू होती है। रमजान, जो आप आ, सवाल कर रहे थे आ, उसमें तो एक तो है कि जो आ, आपने ये कहा कि जो विद्वान कहते हैं और जो वो आधुनिकता की बातें कहते हैं या जो अपने विचार रखते हैं और जो जमीनी स्तर पर लोग हैं वो जो कहते हैं उनके बीच में एक अलगाव दिखता है। तो शायद एक आ, डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ नॉलेज ही इसका रास्ता है कि जो उनकी बातें हैं वो ज़्यादा खुले रूप में सामने आ पाए, तभी एक बेहतर तरीके से ज्ञान की संरचना हो पाएगी। और मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे विद्वान हैं जो इस बात की लगातार कोशिश करते हैं कि वो फील्ड में जाएं, चीज़ों को गहराई से समझें और सामने लाएं। और और ऐसे बहुत तमाम तरह के विद्वान हैं। तो धीरे धीरे वो, वो कमी भी दूर हुई है और कई सारे ऐसे विद्वान हैं जो खुद आदिवासी युवा के रूप में उभर कर, मतलब वो वहाँ से आए हैं और उसमें वो लेखन कर रहे हैं और उनके लेखन में वो बातें आती हैं कि किस तरीके से जो उनके विचार हैं वो स्थापित ज्ञान से अलग हैं, यानी कि स्थापित सैद्धांतिक जो नोशन है वो उससे अलग सोच रहे हैं। तो उसका जवाब यही है कि एक डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ नॉलेज उसका एक रास्ता हो सकता है या वही रास्ता है। आरक्षण की आपने बात की तो वो तो एक ऐसी समस्या के रूप में है जिसमें मुझे लगता है कि जो दूसरे समूह हैं और ये हर तरह की सुविधाओं में सरकार की जो नीतियाँ उसमें होता है कि कुछ समूह जो ज़्यादा संख्या में हैं या जिनकी आर्थिक स्थिति तुलनात्मक रूप से उस व्यापक समूह यानी कि आदिवासियों के भीतर जो थोड़ा ज़्यादा पढ़ा लिखा है उसको लाभ होगा। तो मुझे लगता है कि सरकार को इस पर विचार करना चाहिए कि इसका संयंत्र क्या हो सकता है, या फिर आदिवासी, मुझे लगता है कि ज़्यादा सही रास्ता यही होगा कि एक इंटरनल वॉइस इसमें आए कि इस तरीके का रिजर्वेशन का फायदा सबको पहुंचे, इसकी कोशिश हो। इसका तरीका मुझे लगता है कि शायद ये ज़्यादा बेहतर है कि रिजर्वेशन जो है उसको वो तो रहे ही, पर बाकी जो समूह जो शिक्षा हासिल नहीं कर पाए हैं उन तक और चीज़ों को पहुंचाने की कोशिश की जाए। और तो ये अभी मुझे लगता है कि ज़्यादा बेहतर रास्ता है, क्योंकि जिन समूहों को मिल रहा है वो भी बहुत ही उत्कृष्ट अवस्था में है, बहुत बेहतर स्थिति में है, शायद ये नहीं कहा जा सकता। हाँ, ये जरूर कहा जा सकता है कि उन उस व्यापक समूह यानी आदिवासी या शेड्यूल्ड ट्राइब्स के भीतर वो तुलनात्मक रूप से पढ़े लिखे हैं। तो इस तरह की कोशिश होनी चाहिए और इस संदर्भ में डायलॉग से कुछ और बातें आ सकती हैं।
हमारे सामने एक प्रश्न है जो साथी हमारे जुड़े मनीष, आप सवाल पूछिए।
नमस्ते सर, आपका तभी से शुरुआत से ही लेक्चर मैं सुन रहा हूँ और जयपाल सिंह जी के जीवन पर ही मेरी पीएचडी है, एमफिल हो चुका है मेरा। मेरे एक सवाल है, जिस तरह से कुछ लोग और खासकर कुछ आर्टिकल में भी, खासकर जैसे जिस तरह से बलबीर दत्त जी ने लिखा भी है उनकी किताब में कि जयपाल सिंह मुंडा का एक रिश्ता वो मुस्लिम लीग से जोड़ते हैं, तो ये मुस्लिम लीग वाला, क्योंकि मुझे तो इस तरह का कुछ रिश्ता जयपाल सिंह मुंडा का नहीं दिखता है, मगर जिस तरह से कुछ लोग उस रिश्ते को जोड़ते हैं और उन्होंने सवाल भी उठाया है, एक हमारे साथी है जो जयपाल सिंह मुंडा जी पर ही काम कर रहे हैं, वो हरियाणा से है, उनका भी प्रेजेंटेशन था जेएनयू में तीन महीने पहले, तो उसमें भी उन्होंने ये जिक्र किया था कि मुस्लिम लीग से उनका एक रिश्ता ऐसा था कि वहां से उनको अपनी राजनीति के लिए पैसा मिलता था। तो सर अगर इसके बारे में आपकी कोई जानकारी हो तो मैं आपसे इस पर टिप्पणी चाहूंगा कि आखिरकार जयपाल सिंह का और मोहम्मद अली जिन्ना का और मुस्लिम लीग का जो उस उस समय की जो राजनीतिक उनकी एक जो रिश्ता था वो क्या था।
नहीं, देखिए काफ़ी अच्छा सवाल है ये। मैं ये कहूँगा इस पर कि आ, मैंने भी जो आप बातें बोल रहे हैं कि मुस्लिम लीग से पैसे वाला एक जो ताल्लुकात था, वो बलबीर दत्त की जी की किताब में इस बात का उल्लेख आया है। मेरा ये कहना है कि इसकी तथ्यात्मक बातों को हम छोड़ दें तो हमें इसको इस रूप में देखना चाहिए कि एक दौर था जहां पर दो अलग-अलग ऐसे समूह, दो ऐसे ऐसे राजनीतिक दल थे, आदिवासी महासभा और मुस्लिम लीग, जो कि कांग्रेस की जो राजनीतिक धारा थी उससे असहमति रखते थे। और दोनों ही दलों को इस बात की चाह थी कि अंग्रेज जो हैं वो उनकी मांगों की तरफ ध्यान दें, और इस रूप में उन्होंने आपस में एक संबंध बनाने की कोशिश की। लेकिन आ, मुझे लगता है कि यह बात काफ़ी साफ है कि अगर हम आ, जयपाल सिंह के लेखन को देखें तो निश्चित रूप से वो एक जुड़ाव रखते हैं। वो जुड़ाव उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक से भी स्थापित किया, यानी कि आ, और कई तरह के ऊंच नीच जो राजनीति में होते हैं वो रहे। फॉरवर्ड ब्लॉक जब कांग्रेस से अलग हटकर बना तो मैंने अपने वक्तव्य में इस बात का उल्लेख किया था कि 1940 में जब रामगढ़ अधिवेशन हुआ था तो उन्होंने बंद का आह्वान किया था। लेकिन उसके साथ उसमें एक बात यह भी है कि सुभाष चंद्र बोस जी वहीं पर उससे कुछ दूरी पर एक सभा करना चाह रहे थे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी से उनके संबंध काफी तल्ख हो गए थे, वो फॉरवर्ड ब्लॉक बना चुके थे। तो उसमें ये गए थे जयपाल सिंह मुंडा उस सभा में। तो मैं इसको इस रूप में देखता हूं और मुझे लगता है शायद हमें इसको इसी रूप में देखना चाहिए कि जो एक प्रभुत्वशाली राष्ट्रीय राजनीति की वाहक कांग्रेस थी, उससे अलग जो वॉइसेस थे उस वो आपस में एक जुड़ाव कायम करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि वो अपनी पूरी राजनीति को भी एक दूसरे से मिला रहे थे, क्योंकि जयपाल सिंह मुंडा ने 1940 में बिल्कुल साफ तौर पर जो पाकिस्तान के जो मांग आया उसकी मुखालफत की और डायरेक्ट एक्शन डे के बाद उन्होंने मुस्लिम लीग से हर तरह के जुड़ाव को खत्म कर लिया। लेकिन चूंकि अब उनका जुड़ाव ज्यादातर मुस्लिम लीग का जो बंगाल वाला हिस्सा था उसके नेताओं से था और वो इस रूप में था। बाकी बहुत तरह की बातें होती हैं जो हम पुस्तकों में पढ़ते हैं। तो अभी मैं मैं चूंकि मेरे पास और कोई स्रोत नहीं है ये कहने का कि पैसे वाली बात पे क्या टिप्पणी की जाए, पर हो सकता है उसको हम आर्थिक मदद के रूप में देख सकते हैं, पर लार्जर अगर हम एक विचार के रूप में देखें तो हम अगर इसको इस रूप में देखते हैं कि वो एक गैर कांग्रेसवाद या जो एक प्रभुत्वशाली राष्ट्रीय विचार की पार्टी है, जिसमें कि जयपाल सिंह ये कह सकते हैं कि आदिवासियों पर जो एक खास तरीके की जीवन शैली थोपने की कोशिश कर रही है या फिर झारखंड क्षेत्र में गैर आदिवासियों के प्रभुत्व को बढ़ाने की कोशिश कर रही है, मैं उसका विरोध कर रहा हूं। तो हम उस रूप में इसको देखें तो बहुत ही सहज तरीके से हम इसको देख सकते हैं, बजाय इसके कि इसको एक बहुत बड़े राजनीतिक अपराध के रूप में ऐसा बहुत बार इंगित किया जाए। क्योंकि आ, कम से कम इस बात में मैं बिल्कुल साफ हूं तथ्यात्मक रूप से कि उन्होंने कभी भी एक अलग पाकिस्तान देश का समर्थन नहीं किया, उन्होंने कभी भी मुस्लिम लीग की जो एक बहुत ही उग्र किस्म की राजनीति बढ़ी उससे जुड़ाव नहीं रखा। हाँ, लेकिन उसके पहले जैसे अलग अलग दलों के नेता मिलते हैं वैसे वो मिलते थे और कुछ एक समझ बनाने की उन्होंने कोशिश की। तो ये मेरा जवाब है इस पे।
और कोई सवाल? हाँ।
हेलो। uh, मेरा जस्ट मेरा नाम प्रवीण है। मेरा एक सवाल यही था कि आपने इंटरेस्टिंगली एक बात कही इस पे कि आदिवासी वन, वनवासी कल्याण आश्रम जिस तरीके शुरू हुआ और जयपाल सिंह मुंडा की राजनीति और उनके सफर का उसको पैरेलली देखा दोनों चीजों को, मेरे दिमाग में चल रहा था कि जो आप पिछले कुछ सालों से 10-12 साल से जो सरना धर्म की, जो देशज धर्म की जो डिमांड चल रही है, उसको परिप्रेक्ष्य में जयपाल मुंडा के की जो बातें थी उनको उनको उस परिप्रेक्ष्य में किस तरीके से हम देख सकते हैं। पहला तो ये सवाल था। दूसरा ये था कि जो आ, आपने दोनों बातें कही, मतलब मेरे को लगता है आपने विरोधाभास को दोनों को ही दिखा दिया कि वो लोकतांत्रिक भी थे, वो अलोकतांत्रिक भी थे उस तरीके से। तो कि मैं जिस तरीके से समझ पाया हूँ कि आप ये कह रहे हैं कि जो उनका बेसिक फ्रेमवर्क था वो सांस्कृतिक मूल्यों पर था कि आदिवासियत क्या है, आइडेंटिटी का जब असर्शन का मामला आता है तो वो सांस्कृतिक रूप से होगा। चूंकि आपने जो बताया 38 और 39 में वो जाकर सक्रिय हुए, तो मेरे दिमाग में 37 में जब प्रोविंशियल ऑटोनॉमी आ चुकी थी, जब चुनाव होने लग रहे थे, तो पहचान की राजनीति का भी उभार हो रहा था उस समय। तो क्या वो एक कारण रहा कि वो पहचान की जो सांस्कृतिक उसकी जो आइडेंटिटी थी, बेसिक फ्रेमवर्क वो वही रहा, लेकिन राजनीतिक रूप से वो लोकतांत्रिक की जो झारखंड में रहता है वो सब झारखंडी है। उन्नीस सौ बावन तक आते आते तो उन्होंने नारा भी दिया उनकी पार्टी ने कि झारखंड अबुआ दिकू इज डाकू है, दिकू डाकू है, आ, उस तरीके का।
हम्म।
तो ये बड़ा विरोधाभासी है दोनों चीजें का। तीसरा एक कमेंट ये था, जब आपने सवाल, वो मैं सवाल पूछना चाह रहा था कि खिलाड़ी का लेना देना क्या होता है। ज्यादातर खिलाड़ियों का मतलब जहां तक वो है कि आइडेंटिटी के काफी क्लोज रहते हैं। जैसे दारा सिंह वो अपने पुराने जमाने में ही जाट महासभा के अध्यक्ष बन गए 1970, 75, 80 तक। तो जितने भी बड़े बड़े ये खिलाड़ी थे वो अपना आइडेंटिटी को लेकर, विजेंद्र सिंह जो बॉक्सर है वो भी जाट महासभा का भी मेंबर है। तो मेरे को ये लगता है कि शायद वो अपनी आइडेंटिटी के इतना क्लोज रहते हैं कि इस, इस वजह से पहचान के उसके बाहर नहीं।
Thank you कमल। मेरा सवाल थोड़ा दूसरा है। आ, हाँ, मेरा नाम दीपू है। आ, वो ये है कि जब हम किसी राजनेता की बात करते हैं, जयपाल सिंह या कोई भी हो, उसमें विचार इतना प्रधान क्यों होता है? क्योंकि राजनेता की छाप, उसकी पहचान, उसकी फॉलोइंग, उसकी भाषा पे, उसकी जीवन शैली पे, बहुत कुछ पे निर्भर करता है। लेकिन जब हम उसको पेश करते हैं तो एक विचारक के रूप में पेश करते हैं। ऐसा क्यों होता है बार बार? ये ये डिसिप्लिनरी ट्रेनिंग है या हम राजनीति को ही सिर्फ विचार के रूप में देखना चाहते हैं या प्रैक्टिस के रूप में भी देखना चाहते हैं?
हाँ, मेरा नाम रमा शंकर है और मैं बस एक छोटा सा कमेंट उसके बाद टिप्पणी। आ, आप बता रहे थे कि जयपाल सिंह मुंडा ने इस बारे में बात की कि आदिवासियों को उनकी जो पहले से परंपराएं चली आ रही हैं, जैसा वो जीवन जी रहे हैं, जो उनकी जीवन प्रणाली है उसके हिसाब से एक बृहत भारतीय राष्ट्र के अंदर अपने मामलों को गवर्न करने की छूट दी जाए, और इसकी मांग उन्होंने संविधान सभा में की। उसी संविधान सभा में डॉक्टर अंबेडकर थे, तो 4 नवंबर 1948 को उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छी बात है कि हमने गांधी का बिना नाम लिए है, उन्होंने कहा कि हमने जो ग्रामीण शासन है उस पर बहुत ज्यादा उसको तवज्जो नहीं दिया, और फिर उनका मशहूर भाषण है कि गांव उसके सांप्रदायिकता के अड्डे हैं, पिछड़ेपन के प्रतीक हैं। तो मामला ये था कि अंबेडकर को लग रहा था कि जो गांधी जी वाला ग्राम स्वराज का मॉडल है उसमें होगा, या कि उन्होंने दो तीन जगह लिखा भी है और इतिहासकारों ने इस पर काम भी किया कि सैंतीस के बाद ही आ, समाज सुधार की बहुत सारी परियोजनाएं और दलितों के उत्थान की परियोजनाएं और शराबबंदी की परियोजनाएं राज्यों की के अनमनेपन के कारण वो शिकार हो गई, वो बहुत आगे नहीं चल पाई। तो जो भारतीय राष्ट्र था उससे की जो प्रगतिशील भूमिका थी, अगर उसको ज्यादा ताकत नहीं दी गई, भारतीय राष्ट्र को ज्यादा, राज्य को ताकत नहीं दी गई केंद्र के स्तर पर, तो वो कोई प्रोग्रेसिव एजेंडा लागू नहीं कर पाएगा। और अगर कोई प्रोग्रेसिव एजेंडा भारतीय राज्य लागू नहीं कर पाएगा तो गांव के अंदर अनुसूचित जातियों का क्या होगा। तो एक तरफ अंबेडकर कह रहे थे कि प्रोग्रेसिव एजेंडा लागू करने की ताकत देने के लिए केंद्र को बहुत मजबूत बनाया जाए, और वहीं 5, 6, 7, 8 नवंबर को इस बारे में खूब बातें की गई और अंबेडकर की जम के क्या कहेंगे धुनाई की गई कि ये तो गड़बड़ बात है और ज्यादा अगर आ, केंद्र बहुत मजबूत हो जाएगा तो फांसीवादी, मैं नाम भूल रहा हूँ उनका, पार्लियामेंटेरियन का, उन्होंने सीधे कहा कि अगर बहुत ज्यादा ताकत आएगी केंद्र के पास तो एक फांसीवादी और बहुसंख्यकवादी सरकार आ जाएगी और ये भारत का हाल तो सोवियत संघ का होगा, ये कहा गया था उस समय। तो इसमें क्या आप नहीं देखते कि एक तरफ ये जयपाल सिंह मुंडा का जो दृष्टिकोण है कि लोगों को उनकी परंपराओं के हिसाब से आ, शासित होने दिया जाए और उसमें प्रोविजन डाले जाएं, दूसरी तरफ डॉक्टर अंबेडकर का यह है कि केंद्र को ज्यादा ताकत मिल जाए। तो केंद्र को ज्यादा ताकत मिलने से कुछ प्रोग्रेसिव कानून जैसे पेशा आपने बताया ही है कि उसको उनको बहुत सारी ताकत मिली है, लेकिन केंद्र को ज्यादा ताकत मिलने के ही कारण आदिवासियों को कम ताकत मिलती है। तो क्या अब मैं ये अंतिम बस एक लाइन का ये सवाल है, क्या डॉक्टर अंबेडकर और जयपाल सिंह मुंडा के राजनीतिक रवैये में कोई संघर्ष आप देखते हैं?
हो गया ना? नहीं मिला कोई और सवाल। तो ये एक सरना धर्म वाली जो बात है, मुझे लगता है कि वन वनवासी कल्याण आश्रम और सरना धर्म, जो प्रवीण जी ने काफी महत्वपूर्ण सवाल रखा, आ, मुझे लगता है कि आ, एक तो बहुत ज्यादा खुलकर, आ, जो मैंने पहले भी कहा कि जयपाल सिंह ने अपनी धार्मिक पहचान का प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन ऐसा नहीं था कि उन्हें समर्थन इस आधार पर नहीं मिलता था। लेकिन जो सरना धर्म, मतलब उनके जो पूरा व्यू अगर हम माने सीधे तौर पर सरना धर्म पर वो क्या बोलते हैं वो तो मुझे देखना पड़ेगा, इसलिए मैं सीधे इस पे नहीं कहूँगा। लेकिन उनका जो धर्मों को लेकर दृष्टिकोण है और आदिवासी पहचान को, वो ये है कि आप खुद को आदिवासी भी बोल सकते हैं, यानी कि सरना धर्म अगर कोई उसका नाम देता है तो वो मान सकते हैं, या आप हिंदू भी हो सकते हैं, आप कन्वर्ट करके मुस्लिम भी बन सकते हैं, आप ईसाइयत की तरफ भी जा सकते हैं, लेकिन इससे आपकी जो आदिवासी वाली जो पहचान है उसको, उस पर फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये उनका जोर था। और इसी मुझे लगता है कि जो सरना धर्म की जो पूरी बात कही गई वो एक आदिवासी धर्म के रूप में उसको लाने की कोशिश की गई। और कई बार उसको डिफाइन किया जाता है कि जो लोग खुद को हिंदू कहते हैं उनके थोड़े विपरीत रूप में भी कि अच्छा वो अलग हैं। तो वो जयपाल सिंह मुंडा के विचारों से बिल्कुल जो आजकल जिस तरीके से सरना धर्म की बात हो रही है वो सीधे तौर पर तो मेल नहीं खाती है। तो जो उनका आदिवासी की जो उनकी पहचान है जयपाल सिंह मुंडा के लिए, वो धर्म से एक परे पहचान, ये छोटी छोटी जो और दूसरी पहचान है उससे अलग पहचान है। आपने जो दूसरा सवाल किया वो भी काफी बेहतरीन सवाल मुझे लगा कि क्या उसको हम चुनावी राजनीति के बढ़ने से जोड़ सकते हैं। उसमें हमें एक बात ध्यान देनी पड़ेगी कि जो आदिवासी महासभा नाम का संगठन था वो काफी समय से कुछ लोग थे वहां पर, और मुख्य रूप से वो लोग ईसाइयत की ओर झुके हुए आदिवासी लोग थे जो थोड़ी शिक्षा भी हासिल कर चुके थे, वो इस तरह के संगठन के रूप में काम कर रहे थे। और जो चुनावी राजनीति थी उसने इसको बढ़ावा दिया। यह इसलिए भी ऐसा लगता है क्योंकि जो मैंने जिक्र किया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और जयपाल सिंह मुंडा के बीच के पत्राचार का, उसमें एक बेचैनी झलकती है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कि आप चुनावी राजनीति में हमारी मुखालफत कर रहे हैं तो आप हमारे करीब कैसे हुए। यानी कि वो ये चाहते हैं कि जो एक अलग आइडेंटिटी है वो इस कांग्रेस के दायरे से बाहर ना जाए। और शायद जयपाल सिंह मुंडा को यह लगा कि अगर हम इस तरीके से गोलबंदी करते हैं तो हम आदिवासियों के हितों को ज़्यादा बेहतर तरीके से बढ़ा सकते हैं। और बाद के दौर में भी वो इसी पहचान को लेकर आगे बढ़ते हैं। तो निश्चित रूप से जो ये चुनावी राजनीति है और जो पहचान का प्रश्न है वो एक दूसरे से गुथा हुआ है और इस रूप में हम जरूर इसको देख सकते हैं इनकी राजनीति को। दीपू सर का तो सवाल बहुत ही सोचने के लिए मजबूर करता है कि आखिर हम राजनीति में राजनेताओं के जो विचार हैं, जो हो सकता है कि कई बार वो किसी सभा को संबोधित करते हुए देते हैं और आजकल तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स लिख लिए जाते हैं, हम उन्हीं पर ज़्यादा जोर क्यों देते हैं। तो निश्चित रूप से ये शायद इसका एक कारण ये आता है कि वो व्यवस्थित रूप से वहाँ थोड़ी चीज़ें सामने आती हैं जब वो लिख कर प्रस्तुत करते हैं। चाहे जैसे जब हम लोहिया की राजनीति की बात करें या गांधी की बात करें या अंबेडकर की बात करें, तो वो निश्चित रूप से ये शायद डिसिप्लिन की ट्रेनिंग का भी मसला है। अब मैं थोड़ा सा ये कहना चाहूँगा कि जो मैंने जिस रूप में जयपाल सिंह मुंडा को देखने की कोशिश की, उसमें उनके विचारों के साथ साथ उनकी जो राजनीतिक गतिविधियां थी उस पर भी मैंने ध्यान देने की कोशिश की कि किस तरीके से वो अपनी राजनीति में मुस्लिम लीग के नज़दीक जाने की कोशिश करते हैं, या किस तरीके से वो जयप्रकाश नारायण के गैर कांग्रेसवादी दलों के गठजोड़ के प्रस्ताव को नकारते हैं, या किस तरीके से वो अपने दल में अपने परिवार के वर्चस्व को थोड़ा कायम रखने की कोशिश करते हैं। और एक और मैंने उल्लेख नहीं किया कि उन्होंने अपने दल से कामाख्या नारायण सिंह को राज्यसभा में भेजा था। उनके दल के कई आदिवासी नेता नाराज हुए थे, लेकिन शायद दल चलाने के लिए पैसा चाहिए होता है, तो उसके लिए भी कामाख्या नारायण सिंह जो बहुत बड़े जमींदार थे उन्होंने मदद की होगी। तो ये मैंने उल्लेख नहीं किया, पर मैंने कोशिश की कि कुछ जो राजनीतिक जीवन के उनके जो मोड़ आए उस मोड़ के हिसाब से भी मैं चीज़ों को समझूं। और मुझे लगता है कि ये जो एक राजनेता के जीवन और उसके विचारों का एक जो समग्र मूल्यांकन हो सकता है उसका सबसे बेहतरीन तरीका है जिसकी ओर आपने इशारा किया। तो आगे और इस पर ध्यान दिया जाना चाहिए। रमाशंकर जी, मैं ये जरूर कहूँगा कि डॉक्टर अंबेडकर पे जब कुछ हद तक आलोचनात्मक लेखन होता है, आलोचनात्मक का मतलब जैसे जब केंद्रीकरण की आलोचना होती है, जो एक डिसूजा साहब हैं, रोनाल्ड डिसूजा, तो उन्होंने जो पूरा एक एनवायरनमेंट का काम किया है उसमें सेंट्रलाइजेशन का जो तत्व है उसके लिए उन्होंने कहा कि अगर गांधी जिम्मेदार, सॉरी नेहरू जिम्मेदार हैं तो अंबेडकर भी उससे पूरी तरीके से मुक्त नहीं हो सकते हैं। तो इस लिहाज से ये चीज़ सामने आती है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते हैं कि जो चूंकि कभी शासन में आने का सीधे तौर पर जयपाल सिंह को मुंडा नहीं, जयपाल सिंह मुंडा को मौका नहीं मिला, तो हम सीधे ये नहीं कह सकते हैं कि वो डिसेंट्रलाइजेशन को बिल्कुल नकारते हैं, क्योंकि ये वो ये कहते हैं कि आदिवासी प्रतिनिधि इस बात को तय करें, लेकिन शायद वहां भी डिसेंट्रलाइजेशन का एक खतरा तो रहता ही है। बस एक छोटा सा करेक्शन मैं ये करना चाहूंगा कि जो पेसा जैसे कानून है वो सेंट्रलाइजेशन से नहीं आए हैं, बल्कि वो नीचे के आंदोलनों की मांग से आए हैं, अगर हम उसको हम देखेंगे तो। तो आ, ये एक डॉक्टर अंबेडकर की आ, का जो पूरा एक आ, लेखन है या उनकी जो विचार है उसमें ये एक केंद्रीकरण का तत्व सामने आता है। और जिस रूप में जयपाल सिंह मुंडा का विचार सामने आता है उसमें वो ये तो कहते हैं कि स्थानीय स्तर पर लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार मिलने चाहिए, आ, लेकिन वो भी आ, एक स्तर पर इस बात की वकालत करते हैं कि हम आ, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि हमें बाहर से आदिवासी समाज में लानी चाहिए, वैज्ञानिकता की या आधुनिकता की। तो हो सकता है कि कोई एक ऐसे उनके राजनीतिक जीवन में मोड़ आता जहां पर स्थानीय लोग कुछ अपनी परंपराओं प्रथाओं में हस्तक्षेप का विरोध कर रहे होते और वो एक बाहर के समझ के आधार पर उसको आरोपित करते कि आदिवासी समाज बेहतर बन सकता है। तो मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि आ, हाँ, स्थापित लेखन के आधार पर थोड़ा थोड़ी छूट हम जयपाल सिंह को दे सकते हैं कि वो सेंट्रलाइजेशन की वैसे बात नहीं करते हैं, लेकिन शायद वो शासन में आते हैं, शायद उन्हें मुख्यमंत्री बनने का मौका मिलता, तब हम इस पर और ज्यादा ठोस रूप से कह सकते थे कि हाँ वो यही हैं। पर मैं ये भी कहूंगा कि उनके लेखन में भी ऐसा संकेत मिलता है कि आगे चलकर थोड़ा सेंट्रलाइजेशन का तत्व तो आ सकता है। तो बिल्कुल एकदम हम दो खानों में नहीं बांट सकते हैं। और अभी मैं इस बात को उद्धृत नहीं करना चाहूंगा, लेकिन हो सकता है आपने ज्यादा पढ़ा है और निशिकांत जी हैं कि हो सकता है डॉक्टर अंबेडकर के लेखन में भी बहुत सारे ऐसे तत्व हों जहां पर वो स्थानीय स्तर पे लोगों को अधिकार देने की बात कर रहे हों, तो उस पर कभी आप लोगों के विचारों को मैं सुनना चाहूंगा। तो यही इसका जवाब मैं दूंगा।
और कोई सवाल? प्लीज।
सर, आपने अपने प्रेजेंटेशन में एक बात कही कि उस टाइम पे झारखंड झारखंड का जो मुद्दा था, Central India was in the focus, और जो भी बातें हो रही थी वो सेंट्रल इंडिया को लेके हो रही थी, और जो लोग ऊपरी बंगाल में या फिर आसाम के क्षेत्रों में गए, उनके लिए फिर वो इंडिजिनस आइडेंटिटी जो थी उसको बनाए रखना एक मुश्किल वो था। मैं उसी चीज़ को आज के संदर्भ में जो आपने मेसा की बात की उस संदर्भ में पूछना चाहता हूँ कि बहुत सारी आदिवासी जो हैं, एक तो एक इम्पोज्ड आइडेंटिटी है कि वो रूरल, जो पेसा ने एक बड़ा कंट्रीब्यूशन किया है कि जो tribal is equal to rural and forest, PESA और एफआरए दोनों, एक बड़ी आबादी जो है आदिवासियों की भी जो शहरों में जाकर बस रही है। इसके साथ साथ अर्बनाइजेशन जो है वो शेड्यूल फाइव एरियाज में भी जा रहा है, एफआरए यानी जंगलों के पास और जो आदिवासी इलाके हैं उन जगहों पर भी नगरीकरण हो रहा है। तो इन दोनों कॉन्टेक्स्ट में जो इंडिजिनस आइडेंटिटी है वो क्या अब बरकरार रह पाएगी, या उसकी जो पॉलिटिक्स है जिसके बारे में बहुत सारे लोगों ने बातें की हैं, क्या उस पॉलिटिक्स को वो असर्ट कर पाएंगे एक अर्बन कॉन्टेक्स्ट में? आ, मतलब एक आ, एक आदिवासी शहर में रहते हुए क्या अपनी उस मूल निवासी पहचान को आ, आ, की डिमांड कर पाएगा, उसकी पॉलिटिक्स को असर्ट कर पाएगा या नहीं? मतलब मेरा ये सवाल है।
नहीं कृष्णकांत जी, ये तो जो आपने सवाल पूछा है वो थोड़ा सा तो इसका जवाब हमें मिल जाएगा अगर हम अपने आसपास नज़र दौड़ाएं तो। आप जो सवाल पूछ रहे थे तो मेरे दिमाग में विश्वविद्यालय की राजनीति का एक, एक तस्वीर उभर रही थी कि जो लोग आदिवासी जीवन शैली जिसको एकदम एक क्रिएट किया गया है लोगों के मस्तिष्क में, उससे अलग हटकर जीवन में आए हैं, तभी वो उस पहचान को लेकर राजनीति करते हैं। हालांकि जीवन शैली थोड़ी उससे अलग है, पर पहचान वाली जो बात है वो उनको संगठित होने का मौका देता है। और मैं इस चीज़ को देखता हूँ कि और वो मुख्य धारा की राजनीति में भी दिखेगा। अगर हम झारखंड की राजनेताओं को देखें तो उस पहचान को लेकर आगे बढ़ते हैं। तो मुझे लगता है कि वो चीज़ रहेगी ज़रूर, उसका स्वरूप काफ़ी बदल जाएगा, उसकी मांगे भी बदल जाएंगी कि वो किन चीज़ों को चाहता है अपने लिए, लेकिन वो अस्तित्व में रहेगा। और मुझे लगता है कि हम दूसरे पहचान की राजनीति को भी देखें तो उसका वो इसी रूप में सामने आती हैं। हाँ, हम फिर ये सवाल जरूर कर सकते हैं कि क्या जब उसका स्वरूप बदल जाएगा तो अपना जो उसका मूल है, जो उसका कोर है, उसके प्रति उसका कुछ जुड़ाव रह पाएगा, उसका कोई अर्थ रह पाएगा या बिल्कुल ही नया बन जाएगा, तो उसको हमें देखना पड़ेगा। पर मैं ये जरूर कहूँगा कि ये जो एक आदिवासी पहचान को अगर आप शहरी क्षेत्रों में देखें, और मैंने मेरे दिमाग में यहाँ पर तस्वीर आई कि शिक्षकों की राजनीति के बीच में मिसाल के तौर पर या छात्रों की राजनीति में, तो आ, संख्या कम है तो उतने मजबूत रूप से नहीं आता है, पर लोग उस पहचान को लेकर आगे बढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि वो उस रूप में अपने आप को प्रस्तुत करें। तो मुझे लगता है कि शहरी क्षेत्रों में भी वो इस चीज़ को जारी रखेंगे और कई सारे स्थानों पर हम देखें तो वो उन्होंने इसको जारी रखा भी है।
अगर कोई और सवाल नहीं है तो मैं अपनी दो तीन टिप्पणियां फिर आप देख लीजिएगा। नहीं कमल, मुझे बहुत मजा आया, आ, लेकिन जो टिप्पणियां हैं वो आ, इस तरह की हैं कि हम दोनों या हम सब उन पर साथ सोचें।
हम्म।
केवल ये प्रश्न नहीं है, प्रश्न मैं अपने ऊपर भी इसको रखूंगा, मेरे काम में भी ये सवाल आते ही हैं। पहला सवाल जो है वो है संरचनाओं का, राजनीतिक संरचनाओं का। और जयपाल जी जैसे जो नेता होते हैं उनको दो संरचनाओं, दो संदर्भ में अलग-अलग संरचनाओं से को का सामना करना पड़ता है। एक संरचनाएं हैं जो औपनिवेशिक काल में हैं और दूसरी हैं जो कि उत्तर औपनिवेशिक काल में है। जो औपनिवेशिक संरचनाएं हैं वो एक खास तरह के विचारों का प्रतिपादन करवाने के लिए मजबूर करती हैं और जैसे ही हम आज़ादी पाते हैं तो संरचनाएं बदल जाती हैं और वो नई राजनीति जो आती है उसमें विचारों को नया होना ही होता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए हम जो गतिशीलता है उन विचारों की, हमको इन दोनों संदर्भों में देखना चाहिए। हमको केवल यही नहीं हम कह सकते कि वो गतिशीलता संरचनाओं से कोई लेना देना नहीं था। अगर ये बात सही है तो हमको जो ये वक्तव्य था इसमें एक बात का जवाब तो मिल ही जाता है, और जो दो तीन सवाल उस पर आए हैं, जैसे अल्पसंख्यक वाला सवाल जो आया है, ये सवाल हम अंबेडकर या जयपाल जी से ही क्यों पूछेंगे कि मुस्लिम लीग के प्रति उनका रुझान क्या है। ये सवाल हमें मुस्लिम लीग में, मुस्लिम लीग की राजनीति में भी तो इसको तलाशना पड़ेगा कि आखिर वो कौन सी वजहें थीं, वो कौन से कारण थे जिनकी वजह से मुस्लिम लीग का, का रुझान आदिवासी प्रश्न में होगा या दलित प्रश्न में होगा।
हम्म।
तो मुस्लिम लीग की अगर राजनीति को हम बहुत ध्यान से देखें तो एक बहुत स्पष्ट बात समझ में आती है कि दो तर्क हैं मुस्लिम लीग के अपने राजनीतिक अस्तित्व के। पहला तर्क ये है कि मुसलमान एक हैं और हिंदू एक नहीं है, तो इसलिए हिंदू विविधताएं जो हैं वो दरअसल उनको एक यूनिट नहीं बनाती। और यही कारण है ये 1906-7 से लेकर और 40-42 तक के तकरीबन हर अधिवेशन में मुस्लिम लीग के ये चर्चा जरूर हुई है कि जाति व्यवस्था और आदिवासी प्रश्न ऐसे सवाल हैं जो कि हिंदू, जो हिंदू अपने आप को कहते हैं उन्हें खोखला करते हैं। तो ये मुस्लिम लीग की राजनीति का सवाल है जो कि उन तत्वों की तरफ आकर्षित होती है जिसके जरिए वो हिंदू पहचान की कमियों को उजागर कर सके। और ये संरचनाओं से निकल रहा है। और संरचनाओं से कैसे निकल रहा है? क्योंकि जो पूरा ये कॉन्सेप्ट है माइनॉरिटी का इन कॉलोनियल इंडिया, वो क्या है? अगर हम बिल्कुल उसको आ, मोटे तौर पर देखें जनगणना से लेकर और प्रतिनिधित्व के सवाल तक, तो जो अल्पसंख्यक का जो पूरा ये की जो संरचना, जो शब्द है, जो अवधारणा है अल्पसंख्यक की, वो अवधारणा जर्नल और अल्पसंख्यक के, के, के अंदर आती है और अल्पसंख्यक एक इतनी बड़ी कैटेगरी है जिसमें कि बहुत सारी चीजें समाई जा सकती हैं। तो इसीलिए जो ये शब्दावली है अल्पसंख्यक की, वो कहीं ना कहीं पर जैसे डिप्रेस्ड क्लासेस भी अल्पसंख्यक में आ जाती हैं, तो ये जो शब्दावली है ये संरचनाओं से निकल रही है, इसलिए जो विचार होंगे वो संरचनाओं को रिस्पॉन्ड करेंगे। पहला, पहली टिप्पणी तो ये है। दूसरी टिप्पणी आजादी के बाद की है, और मैं थोड़ा और भी जानना चाह रहा था कि जब नियोगी रिपोर्ट आई तो उसको लेकर जयपाल जी के क्या विचार थे, ये हम थोड़ा बाद में भी बात कर सकते हैं। लेकिन एक बात बहुत साफ है, वो ये कि अगर हम ये पूरी कांग्रेस व्यवस्था के सिद्धांत को देखें कोठारी के, तो उसमें जो ये जो इस इस पूरे डिस्कशन में बहुत दिलचस्प चीजें सामने आई हैं कि कांग्रेस कांग्रेस व्यवस्था का जो विचार है वो भारत के, जिसको आज बहुत एक आजकल हर आदमी बात करता है भारत का विचार, भारत का विचार, लेकिन ये भारत का विचार बहुत दिलचस्प इस तरह से है कि कांग्रेस व्यवस्था, जैसे ये जो अभी राजेंद्र प्रसाद वाले चिट्ठी से ये बहुत स्पष्ट हो रहा है कि कांग्रेस व्यवस्था एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें कि तालमेल भी होगा, टकराव भी होगा और उससे कोई रास्ता निकलेगा। ये व्यवस्था आजादी से पहले ये परिकल्पना आ चुकी है और इसका मूल रूप जो स्थापित होता है वो चुनावी राजनीति के साथ में होता है। तो इसीलिए इस परिकल्पना के दृष्टिकोण से जो जयपाल जी के अलग-अलग विचारों की जो गतिशीलता है, मुझे लगता है उसको देखने की जरूरत है, क्योंकि ये एक बहुत बहुत एक महत्वपूर्ण एक व्याख्या देने का एक जरिया है जो कि आपकी शब्दावली को तय कर, राजनीतिक शब्दावली को तय करेगा। मेरा अंतिम टिप्पणी जो है वो दरअसल क्या है कि हम जो ये वनवासी कल्याण वाली जो बात है, उसमें एक चीज मुझे लगता है कि उसको थोड़ा और ध्यान से देखने की जरूरत है, वो है बीजेपी की स्वीकार्यता। और बीजेपी की स्वीकार्यता जो है, अगर हम अपने ही आंकड़ों पर जाएं, लोकनीति के सर्वेक्षणों के आधार पर जो हमने आंकड़े इकट्ठे किए हैं, आदिवासी रुझान बीजेपी के लिए बहुत तेजी से बढ़ा है। और अब जैसे बहुत सारे लोग ये बात कर रहे थे कि राष्ट्रपति पद के लिए किसी आदिवासी का चयन दरअसल इसलिए किया गया कि आदिवासी मतों को हासिल किया जा सके, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि आदिवासी मत तो पहले से ही बीजेपी के साथ जा रहे हैं। तो इसलिए ये स्वीकार्यता जो है, इस स्वीकार्यता का सामाजिक पक्ष क्या है, क्योंकि ये कह देना कि वनवासी कल्याण के लोगों ने कुछ कुछ कहना शुरू किया है, लेकिन उसका जो उसकी स्वीकार्यता है, उसको जो ऐसे समूह जो अभी अपने आप को आदिवासी पहचान से जोड़ते हैं, लेकिन जब वोट डालने की बात आती है तो बीजेपी का कोई ऐसा बहुत आकर्षित एजेंडा तो है नहीं। वो तो भारतीय पहचान, हिंदू पहचान इसको लेकर जा रही हैं। उसके अंदर ये स्वीकार्यता का क्या पक्ष है, इसको थोड़ा सा और सोचने की जरूरत है। बहुत सारी और चीजें हैं, उस पर हम बाद में बात करेंगे, लेकिन ये सवाल जो है मुझे लगता है कि आ, हमें थोड़ा सा और आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो हम जानते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनको क्या हम अभी नहीं जानते हैं। तो मेरा बस यही कहना है।
मुझे तो ये जो आपने कि कांग्रेस व्यवस्था की जो का जो शुरुआती रूप था वो आज़ादी के पहले के दौर में था, तो मेरे लिए तो बहुत ही एक मैं बोलूँगा कि ये अर्न की हुई टिप्पणी है आज के पूरे वक्तव्य में, तो ये बहुत अच्छी बात है और सोचने वाली बात है। और मुझे लगता है कि ये एक चीज़ों को देखने का एक नया दृष्टिकोण भी देती है कि हम इसको देख सकते हैं कि जिसे कांग्रेस सिस्टम के रूप में हम समझते हैं वो कैसे उसका कुछ स्वरूप शायद 1937 के इलेक्शन से पहले, और अगर वो इलेक्शन नहीं हो रहा था तब भी हम कांग्रेस के बाहर जो कांग्रेस के नेता थे उसकी सफलता मानते थे कि सारी आवाज़ें हमारे भीतर आ जाएं। वो कई बार टकराव से होता था और कई बार समझा बुझा कर होता था। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है। नियोगी रिपोर्ट को भी इन्होंने काफ़ी एक षड्यंत्र के रूप में देखा और उन्होंने इसकी आलोचना की और उन्होंने कहा कि ये चीज़ों को बहुत बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया गया है और इस तरह की चीज़ें है नहीं असल में। तो ये उन्होंने किया। और बाकी की पहली टिप्पणी से तो मैं बिल्कुल पूरी तरीके से इत्तेफाक रखता हूँ और मुस्लिम लीग की नज़रिए से आपने इसकी काफ़ी अच्छी व्याख्या की है। वनवासी कल्याण आश्रम का की जो पूरी बात आपने कही वो कई बार यह कहा जाता है कि जो वनवासी कल्याण आश्रम की जो काम है उन्होंने भाजपा की स्वीकार्यता को बढ़ाया है, और वो जो काम है और जो हिंदू पहचान की जो बात है वो हिंदू पहचान काफी लचीले रूप में उसको वो लेकर आते हैं। जैसे कि बिरसा मुंडा को स्वीकार करने में उन्हें ज़्यादा दिक्कत नहीं है। कार्तिक उरांव जो कांग्रेस के नेता थे और जिन्होंने जिनका मैंने उल्लेख किया कि वो ये चाहते थे कि जो लोग धर्म परिवर्तन कर चुके हैं उन्हें शेड्यूल ट्राइब से बाहर निकाला जाए, तो कार्तिक उरांव को लोग काफ़ी सेलिब्रेट करते हैं। और वो जिस रूप में जैसे बहुत ही रोचक तरीके से जब मैंने उनसे बात की उनके कुछ अधिकारियों से, तो उन्होंने पदाधिकारियों से, तो उन्होंने ये कहा कि हमें अपने हॉस्टल्स में जो चलाते हैं छात्रावास, वहाँ पर हिंदू पहचान को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन इस तरीके से कि बहुत ही वो आरोपित किया हुआ ना लगे। उनको इससे कोई दिक्कत नहीं है कि मांसाहार को हॉस्टल में स्वीकृति दी जाए और जितने सारे आदिवासी चरित्र हैं उनको वो अपनाएं और उन चरित्रों को बाकायदे बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानियों को वो अपनाते हैं। और वो यहाँ तक जाते हैं कि बी डी शर्मा जैसे जो नेता हैं समकालीन समय में, उनको भी वो अपनाते हैं और बोलते हैं कि उन्होंने काफी अच्छा काम किया। तो वो ये तो खैर बी डी शर्मा का उदाहरण थोड़ा अलग हो गया। मैं सिर्फ ये बोलना चाह रहा हूँ कि वो जो वनवासी कल्याण आश्रम ने जो अपना काम किया उसमें उसने हिंदू धर्म को भी एक वो अलग तरीके से आदिवासियों के बीच में ले जाने की कोशिश करते हैं, बजाय इसके कि एक उन्होंने पहचान बना दी और हर आदिवासी को उसको दिखाना है कि हाँ मैं वो हूँ, बल्कि वो ये कोशिश करते हैं कि उनकी जितनी विविधता है उसका वो सम्मान करें। यहाँ तक वो बार बार इस कई उनके जो इंटरनल डॉक्यूमेंट्स या बोलेंगे या बुकलेट्स जो होते हैं उसमें बात आती है कि वो इस बात से भी काफी खुश होते हैं कि अगर नॉर्थ ईस्ट में उनके नेता गए तो वहां पर कोई ऐसी महिला मिली जिन्होंने कहा कि हम हिंदू तो नहीं हैं लेकिन हम ईसाई भी नहीं हैं और हमारा कोई देशज धर्म है। तो वो काफी एक अलग तरीके से अपने हिंदू पहचान को असर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि इसकी अपनी समस्याएं हैं। तो मुझे लगता है कि एक ये चीज और उसके साथ साथ जो उन लोगों ने उन मुद्दों को लेना शुरू किया जो कि आदिवासियों के जीवन को सीधे तौर पर प्रभावित कर रही हैं, मिसाल के तौर पर पेसा, एफआरए या फिर विस्थापन ना होना, इसने भी काफी आधार तय किया। और जैसे मैंने पढ़ा था ऐसा, मैंने खुद लोगों से इस पे बहुत गहरा अध्ययन नहीं किया कि जो कांग्रेस की जीत हुई थी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में, उसके पीछे एक मुख्य कारण यह भी था कि जो वनवासी कल्याण आश्रम ने पंद्रह में एक डॉक्यूमेंट तैयार किया था कि आदिवासियों को ये अधिकार, जिनको वनवासी कहते हैं, ये अधिकार दिए जाने चाहिए, वो सरकार ने नहीं दिए। तो ये आ, मैं इनको ये श्रेय जरूर दूंगा कि इन्होंने काफी हद तक खुद को बदला है और उसके साथ वो अपने एजेंडा को लेकर आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं, और शायद ये इनकी स्वीकार्यता का भी कारण है, भारतीय जनता पार्टी को भी इसकी काफी इसका काफी फायदा मिला है। तो यही के बाद।
शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।